हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन Rashtra Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सब जानते हैं, आज सैनिक स्कूल का जो एग्ज़ाम होता है, एंट्रेंस एग्ज़ाम, जिसके अंदर हम लोग डिफरेंट सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम देते हैं सैनिक स्कूल में एडमिशन के लिए, तो उसका हमारा एग्ज़ाम हुआ है सिक्स्थ क्लास का और नाइन्थ क्लास का। तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग यहाँ पर आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं उस पेपर का जो सिक्स्थ क्लास का हुआ है, ठीक है। तो सारे स्टूडेंट्स जो हैं फटाफट से एक बार जुड़ जाएं हमारे साथ और सेशन को लाइक और शेयर कर दें। मैं जो पेपर आपके सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा है आपको, ये सीरीज़ जे का पेपर है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं एक बार ये चीज़ देख लें, सीरीज़ जो है ये जे सीरीज़ है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस चीज़ का आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। बाकी मैं आपको सॉल्यूशन स्टार्ट करवा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इंग्लिश का जो पेपर हुआ है उसका सॉल्यूशन करवा रहा हूँ, ठीक है। तो सब लोग ध्यान से देखिएगा। पहला क्वेश्चन दिया है दोस्तों आपको, सिलेक्ट दी इनकरेक्ट ऑप्शन। आपको वो ऑप्शन बताना है जो गलत है, ओके। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपको क्वेश्चन दिया है बेसिकली इसमें एक तरफ तो जो वर्ड है वो है सिंगुलर, ठीक है। पैटर्न बता रहा हूँ कि क्वेश्चन का क्या पैटर्न है और कैसे आंसर करना है। और उसके राइट साइड में जो आपको वर्ड दिया है दोस्तों वो प्लूरल है, ठीक है। एक तरफ सिंगुलर वर्ड है और एक तरफ प्लूरल है, यानी कि एक तरफ एक वचन है और दूसरी तरफ आपका क्या है, बहुवचन है। एक तरफ एक वचन है और दूसरी तरफ बहुवचन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए माउस का प्लूरल माइस होता है, तो ये तो सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। दूसरा आपको दे रखा है चाइल्ड, तो चाइल्ड सिंगुलर होता है, चिल्ड्रन प्लूरल होता है, तो ये भी सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वुमन सिंगुलर होता है, ठीक है, और वुमन का प्लूरल वीमेन प्लूरल होता है, ये भी सही है। तो यहाँ पर इनकरेक्ट गलत कौन है, तो देखिए शीप जो है, जिसको हम लोग भेड़ बोलते हैं, तो इसका प्लूरल फॉर्म भी क्या होता है, शीप ही होता है। सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म दोनों में एक ही वर्ड है ये, तो ये गलत था यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन, थर्ड जो है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट था उसका हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, थर्ड हो जाएगा, ठीक है। Gaurav Mishra, thank you for your support and guidance, salute. Thank you Gaurav, आपका भी बहुत बहुत थैंक यू। हमारा जो है हौसला बढ़ाने के लिए thank you so much Gaurav. Second question आपको यहाँ दिया हुआ है कि identify the question tag in the following sentence. यहाँ पर हमको एक सेंटेंस दिया गया है और इसका फ्रेंड्स हमको क्वेश्चन टैग बताना है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन टैग बेसिकली होता क्या है तो थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन टैग जैसे जो भी एक कंफर्मेशन का सवाल होता है किसी भी सेंटेंस के लास्ट में, कंफर्मेशन के लिए बेसिकली ये पूछा जाता है। कंफर्मेशन का मतलब होता है कि किसी चीज़ को हम लोग कंफर्म करना चाहते हैं, उसके लिए जो छोटा क्वेश्चन पूछा जाता है, स्मॉल क्वेश्चन जो पूछा जाता है, उसको हम लोग लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, उसको हम लोग लैंग्वेज में फ्रेंड्स बोलते हैं क्वेश्चन टैग, ठीक है। अब ये जो यहाँ पर हमारा सेंटेंस है कि शी सिंग्स वेरी वेल, कि शी जो है वो बहुत अच्छे से गाती है, तो इसमें बोल रहा है कि क्वेश्चन टैग बताना है, तो वह शी बहुत अच्छे से गाती है, क्या नहीं गाती है, यही तो बनेगा इसका क्वेश्चन टैग। तो क्वेश्चन टैग जो होता है वो हमेशा सेंटेंस का अपोजिट बनता है। तो यहाँ पर सेंटेंस आप देख रहे हैं कि कैसा है, पॉजिटिव है, सकारात्मक है, तो क्वेश्चन टैग कैसा होगा, नकारात्मक। अब यहाँ पर सिंग्स जो है ये वर्ब का कौन सा फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है, यानी कि कौन सा टेंस है, प्रेजेंट सिंपल है। तो प्रेजेंट सिंपल के अंदर सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए डज हो जाएगा। शॉर्ट फॉर्म में बनाते हैं क्वेश्चन टैग, तो नॉट का डजेंट लिख दिया और फिर आपका प्रोनाउन आ गया और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो सेकंड नंबर जो है ये ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट है। ओके, चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, choose the option that does not come under gender. हमें वो वर्ड बताना है जो जेंडर के अंतर्गत नहीं आता है। तो देखिए इंग्लिश में हमारे पास चार जेंडर होते हैं दोस्तों। मैस्कुलिन जेंडर जिसको अपन हिंदी में पुल्लिंग बोलते हैं, दूसरा हमारे पास होता है फेमिनिन जेंडर जिसको हम लोग बोलते हैं स्त्रीलिंग, तीसरा हमारे पास होता है न्यूटर जेंडर जिसको अपन बोलते हैं नपुंसकलिंग, और चौथा हमारे पास होता है कॉमन जेंडर जिसको हम लोग बोलते हैं उभयलिंग। तो मैस्कुलिन जेंडर होता है, क्वेश्चन ये पूछा था कि इनमें से कौन सा जेंडर नहीं है, नॉट है, देखिए ध्यान से। तो मैस्कुलिन जेंडर होता है, फेमिनिन भी जेंडर होता है, और यहाँ पर एक चौथा ऑप्शन देखिए थोड़ा सा आपको नजर नहीं आ रहा है तो मैं उसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। अब देखिए अब आपको नजर आ जाएगा इधर, है ना। तो अभी जो है चौथा आपके सामने आ गया है, ठीक है। तो मैस्कुलिन जेंडर भी होता है, फेमिनिन जेंडर भी होता है, सिंगुलर और न्यूटर। तो न्यूटर जेंडर भी होता है, फेमिनिन जेंडर भी होता है, मैस्कुलिन जेंडर भी होता है। तो जेंडर कौन सा नहीं होता है, तो जेंडर सिंगुलर नहीं होता है भाई। तीन नंबर करेक्ट होगा। सिंगुलर जो है वो जेंडर नहीं होता है, सिंगुलर प्लूरल ये एक वचन और बहुवचन वाला पार्ट है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में थर्ड है, सेकंड में सेकंड ऑप्शन करेक्ट है और फर्स्ट में थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। ओके, अभी जो चौथा क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। ओके, चलो भाई आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर अब ये हमारी स्क्रीन पर आ चुका है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर को मैं लगा लेता हूँ, थोड़ा सा बस आप मेरे को टाइम दीजिए। अब आ गए हैं भाई, सारे क्वेश्चन आ गए हैं वापस। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम लोग वापस स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहा है फ्रेंड्स कि identify the type of sentence, हमें बताना है कि ये किस प्रकार का वाक्य है। तो आपको दिया हुआ है come and do do your duty, आओ और अपना कार्य करो। तो देखिए असर्टिव जो है उसको तो हम अपन पॉजिटिव या सिंपल सेंटेंस बोलते हैं, तो ये सिंपल सेंटेंस नहीं है क्योंकि असर्टिव या पॉजिटिव सेंटेंस में हम लोग सिंपल कोई डिक्लेरेशन या घोषणा कर देते हैं। जैसे मैंने कहा कि Rahul is a good boy, Sumit is a good player, इस तरीके के सेंटेंस बनते हैं। दूसरा बोल रहा है इंट्रोगेटिव, तो देखो इंट्रोगेटिव तो हमेशा वो होता है जिसमें इंट्रोगेटिव मार्क होता है, प्रश्नवाचक चिन्ह है नहीं सेंटेंस में, तो प्रश्नवाचक चिन्ह, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। तीसरा और चौथा, तीन ऑप्शन, दो ऑप्शन और बच गए, एक तो इंपेरेटिव और एक एक्सक्लेमेटरी। देखिए एक्सक्लेमेटरी तब होता जब इसमें एक्सक्लेमेटरी मार्क होता, तो एक्सक्लेमेटरी मार्क आपको नजर आ रहा है क्या? नहीं। तो हमारा आंसर इधर होगा इंपेरेटिव। इंपेरेटिव को हिंदी में हम लोग आज्ञा सूचक वाक्य बोलते हैं। हालांकि इस सेंटेंस के अंदर नाम इसका आज्ञा सूचक है, बाकी इसमें रिक्वेस्ट, ऑर्डर, कमांड, ठीक है, इस तरीके की चीजें आती है। अब यहाँ पर ये बोल रहा है कि आओ और अपनी ड्यूटी करो, तो आप किसी को ऑर्डर दे रहे हैं तो यहाँ पर ये इंपेरेटिव माना जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर में तीन नंबर हमारा करेक्ट है। ठीक है, चलिए अगला देखिए question, question number five, laughter is the best medicine. Laughter जो है वो सबसे अच्छी मेडिसिन है। क्वेश्चन पूछा है identify the kind of noun for laughter. Laughter किस तरीके का नाउन है? ठीक है, देखिए प्रॉपर नाउन वो होता है जब हम लोग किसी पर्टिकुलर पर्सन, प्लेस या थिंग की बात करते हैं, तो ऐसा नहीं है, तो प्रॉपर नाउन नहीं होगा। कॉमन नाउन वो होता है दोस्तों जो किसी एक वर्ड से पूरी कम्युनिटी को हम लोग बताते हैं, जैसे बॉय हो गया, गर्ल हो गया, सिटी हो गया, किंग हो गया, है ना, एक सबसे पूरी जाति का बोध कराते हैं, तो कॉमन नाउन भी नहीं है। तीसरा है एब्स्ट्रैक्ट नाउन और चौथा है अपने पास ऑप्शन कलेक्टिव नाउन। देखो दोस्तों कलेक्टिव नाउन वो होता है जब हम लोग एक वर्ड से और एक ग्रुप की बात करते हैं, जैसे ज्यूरी, ज्यूरी किसको बोलते हैं? ग्रुप ऑफ जजेस, न्यायाधीशों का समूह। मैंने आपसे कहा फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे क्या कहा, क्रू, क्रू किसको बोलते हैं? ग्रुप ऑफ सेलर्स, नाविकों का समूह। तो क्रू कैसा नाउन हो गया? कलेक्टिव नाउन हो गया। तो ये भी नहीं है, कलेक्टिव नाउन भी नहीं है, तो ये है कौन सा? तो ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है सर। थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन भाववाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है उसमें चार चीजें आती है, फीलिंग आती है, एक्शन आती है, क्वालिटी आती है, स्टेट आती है। तो लाफ्टर जो ये एक एक्शन को रिप्रेजेंट करता है, हंसना, तो ये बिना किसी प्रॉब्लम के एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएगा। Option three is correct question number five में, ठीक है। चलिए सिक्स्थ बोल रहा है choose the correct sentence where enough has been used an as adverb. वो सेंटेंस बताना है जिसके अंदर इनफ जो है आपका एडवर्ब के तौर पे यूज किया गया। देखिए एक चीज मैं आपको बता देता हूं कि इनफ जो है लैंग्वेज में, अंग्रेजी में एडजेक्टिव की तरह भी हम लोग इसको यूज करते हैं और एडवर्ब की तरह भी यूज करते हैं, ठीक है। जब भी ये एडजेक्टिव की तरह यूज होता है तो इसकी पोजीशन हमेशा नाउन से पहले होती है। जैसे मैंने कहा कि आई हैव इनफ टाइम, कि मेरे पास पर्याप्त समय है, तो इस वाक्य में टाइम नाउन की क्वालिटी कौन बता रहा है? इनफ बता रहा है, क्योंकि इनफ यहाँ पर क्या है? एडजेक्टिव है, ठीक है। लेकिन जब इनफ एडवर्ब होता है तो इसकी पोजीशन हमेशा एडजेक्टिव के आगे होती है, क्योंकि एज ए एडवर्ब ये एडजेक्टिव की क्वालिटी बताएगा आपको। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट सेंटेंस है देयर इज इनफ इंक, तो यहाँ पर ये नाउन से पहले आ रखा है, तो यहाँ पे ये एडजेक्टिव है, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। सेकंड बोल रहा है शी हैज टाइम इनफ, तो यहाँ पर ये नाउन के बाद में आ रहा है, तो ये भी एडवर्ब नहीं है यहाँ पर। तीसरा बोल रहा है she is enough beautiful, adjective से पहले आया है, एडजेक्टिव से बाद में आता तो एडवर्ब होता, तो ये भी नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन है she he was kind enough, बिल्कुल यहाँ पर ये सही है क्योंकि काइंड एडजेक्टिव है यहाँ पर और एडजेक्टिव के आगे आपने यहाँ पर इनफ को प्लेस किया है, तो इनफ एज ए एडवर्ब जब भी काम करता है तो एडजेक्टिव के आगे इसको प्लेस किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी हमारा तीन नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप कि आपको यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ, ठीक है, आ जाओ। क्वेश्चन नंबर सेवन आपको बोल रहा है दोस्तों, from the following select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको यहाँ पर वो वर्ड बताना है जिससे ब्लैंक भरा जा सके। बोल रहा है a dash of ships, ships का जो ग्रुप होता है, समूह होता है, उसको क्या बोलते हैं? तो देखो बंडल जो है वो तो गट्ठल या गठरी को बोलते हैं। बंडल किस चीज़ का हो सकता है? लकड़ियों का हो सकता है, ठीक है। तो ये वर्ड है यहाँ पर बंडल। ब्रूड जो है ये भी नहीं हो पाएगा यहाँ पर। एक वर्ड दे रखा है फ्लीट और एक दे रखा है पैक। तो पैक जो होता है बेसिकली कार्ड्स जो होते हैं, प्लेइंग कार्ड्स, उनके ग्रुप को पैक बोल देते हैं। तो फ्लीट हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों। जहाज का जो बेड़ा होता है, ग्रुप होता है जहाजों का, उसको फ्लीट बोल दिया जाता है, है ना। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में फ्लीट करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, बोल रहा है select the sentence with correct order of words. हमें वो सेंटेंस बताना है जिसके अंदर शब्द जो है सही क्रम में लगे हुए हैं। बोल रहा है call each other with the mice repeating calls, the mice call. देखिए जब भी हम लोग सेंटेंस बनाते हैं तो सबसे पहले हमारे पास क्या आना चाहिए? सब्जेक्ट आना चाहिए। सबसे पहले हमारे पास क्या आना चाहिए? सब्जेक्ट आना चाहिए, क्योंकि जब सब्जेक्ट आएगा तभी तो हम लोग आगे बढ़ेंगे और वर्ब वगैरह लगाएं। तो ये तो शुरुआत इसने वर्ब से कर दी, तो ये नहीं हो पाएगा। और यहाँ पर सेकंड में सब्जेक्ट है, थर्ड में है, इनमें से कुछ बन सकता है। तो द माइस कॉल, पहले वर्ब आ जाएगी। यहाँ पर इन्होंने वर्ब की आईएनजी फॉर्म यूज कर दी, ING form without helping verb आ नहीं सकती, तो ये भी नहीं हो सकता। तो the mice call each other with repeating calls, कि माइस जो है, चूहिया जो होती है, चूहों का जो प्लूरल फॉर्म है कि जो चूहे हैं वो एक दूसरे को बुलाते हैं, एक दूसरे को क्या करते हैं, बुलाते हैं with repeating calls. With repeating calls मतलब एक के बाद एक कॉल जो है कर करके एक दूसरे को बुलाते हैं। तो ये यहाँ पर सही ऑर्डर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर एट में ऑप्शन टू जो है ये हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन अब हमारी स्क्रीन पर आ चुका है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर नाइन बोल रहा है कि select the correct option to fill in the blanks. हमें वो ऑप्शन चूज करना है जो ब्लैंक को सही तरीके से भर दे। तो दिया हुआ है डू नॉट डिस्टर्ब मी, मुझे डिस्टर्ब मत करो, मैं अपना काम कर रहा हूँ। तो देखो बात प्रेजेंट में चल रही है तो प्रेजेंट का ही कोई वर्ब लगेगा, है ना। तो पास्ट का है डिड, तो ये तो नहीं हो सकता। आई सिंगुलर वर्ब नहीं लेता है, आई हमेशा प्लूरल वर्ब लेता है अपने साथ, तो डज भी नहीं आ सकता। तो अब बचा क्या, एक तो ऑप्शन है डू और एक ऑप्शन है हमारे पास एम डूइंग। तो यहाँ पर आई डू, मुझे डिस्टर्ब मत करो, मैं अपना काम कर रहा हूँ, मतलब एक्शन कैसा है, प्रोग्रेस में है, तो एम डूइंग होगा यहाँ पर। ओके, तो क्वेश्चन नंबर नाइन में ऑप्शन थ्री जो है ये हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो मैं अब यहाँ पर आपको करवा देता हूँ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन जो है उसको मैं यहाँ पर आपको अब करवा देता हूँ। ठीक, देखिएगा question number ten. Question number ten जो है दोस्तों वो आपको बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि आइडेंटिफाई द एडवर्ब. हमें सेंटेंस में वो वर्ड पकड़ना है जो एडवर्ब के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा हो। तो बोल रहा है she read the answer twice, कि उसने आंसर जो है वो पढ़ा, कितनी बार पढ़ा, दो बार। तो ट्वाइस जो है ये यहाँ पर इस सेंटेंस में एडवर्ब है, और ट्वाइस कौन सा एडवर्ब है, तो ट्वाइस है यहाँ पर सेंटेंस में एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है। वो एडवर्ब जो हमें ये बताता है कि कोई भी एक्शन कितनी बार हो रहा है। तो उसने यही तो बोला है कि उसने आंसर कितनी बार पढ़ा है, दो बार। तो एडवर्ब ऑफ जो है एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी हो गया, और ट्वाइस यहाँ पर एडवर्ब है, तो ट्वाइस यहाँ पर क्या है, एडवर्ब है। तो बिल्कुल ये जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन में फर्स्ट ऑप्शन। एक स्टूडेंट बोल रहा है सर मेरे फुल आ रहे हैं, थैंक यू, आपने मुझे सिलेक्ट करवा दिया। अरे भाई थैंक यू, आपको भी, आप सिलेक्ट हो गए। अगला क्वेश्चन देखिए, choose the option that is opposite of brave. Brave का अपोजिट बताना है। तो देखिए दोस्तों ब्रेव का मतलब क्या होता है, बहादुर होता है। ब्रेव का मतलब क्या होता है, बहादुर। इसका अपोजिट बताना है, है ना। तो देखो एक वर्ड आपको दे रखा है शेमफुल। तो शेमफुल का मतलब होता है कि भाई शर्म से भरा, फुल ऑफ शेम, शर्म से भरा, that is known as shameful. कोई ऐसा काम जो आपको शर्मिंदगी महसूस करवाए उसको शेमफुल बोलते हैं। तो ये तो आंसर नहीं होगा। करेजियस ब्रेव का सिनोनिम हो जाएगा, क्योंकि करेजियस का भी मतलब क्या होता है, बहादुर। क्लेवर का मतलब होता है चालाक, ओके। और यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, कावर्ड हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, क्योंकि कावर्ड का मतलब क्या होता है, कायर। तो बहादुर का अपोजिट क्या हो जाएगा, कायर। ओके, चलो अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ये कौन सा आ गया आपके पास, ये आ गया ट्वेल्व। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व मैं आपको करवा रहा हूँ अभी, है ना। तो देखिएगा प्रश्न संख्या बारह बोल रहा है कि choose the word nearest in meaning to the underlined word. आपको इस बार ये जो वर्ड दिया है ना अंडरलाइन, इसका सबसे नजदीकी मीनिंग वाला वर्ड बताना है। दैट मीन्स कि आपको इसका क्या बताना है, सिनोनिम बताना है। तो उसने रिक्वेस्ट किया कि उसको घर छोड़ दे, तो रिक्वेस्ट ऑर्डर बिल्कुल अलग अलग हो गया। रिक्वेस्ट का मतलब होता है किसी से प्रार्थना करना, तो ऑर्डर तो आदेश होता है, तो ये गलत हो गया। इंस्ट्रक्शन का मतलब होता है किसी को दिशा निर्देश देना, तो रिक्वेस्ट दिशा निर्देश ये भी नहीं हो पाएगा। फोर्स का मतलब होता है किसी को जोर जबरदस्ती करना, तो जोर जबरदस्ती करना रिक्वेस्ट नहीं होता है। आस्क पोलाइटली, बिल्कुल किसी से विनम्रता से पूछना ही क्या होता है, रिक्वेस्ट होती है। तो ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन बोल रहा है चूज द करेक्ट वर्ब, सही वर्ब कौन सा है वो बताना है। बोल रहा है the baby was dash in the room, baby जो है वो रूम में डैश था। अब देखो वॉज लगा हुआ है तो वॉज के साथ दो पॉसिबिलिटी बनती है, एक तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ सकती है और एक वर्ब की थर्ड फॉर्म आ सकती है। आईएनजी फॉर्म कब आती है? पास्ट कॉन्टिन्यूअस में आती है वॉज के साथ, और थर्ड फॉर्म कब आती है? जब अपन पास्ट सिंपल का पैसिव वॉइस बनाते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन स्लीप नहीं हो सकता, विल स्लीप नहीं हो सकता, विल बी स्लीपिंग नहीं हो सकता, तो स्लीपिंग जो है ऑप्शन टू ये हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर कौन सा आ गया? फोर्टीन आ गया अभी। ठीक है, तो फोर्टीन मैं आपको बता देता हूं फटाफट। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बोल रहा है choose the correct option to complete the idiom given below. वो वर्ड बताना है जो इस मुहावरे को पूरा करेगा। बोल रहा है you have hit the nail, आपने नेल का मतलब होता है कील, कील को हिट किया है कहां पर? हेड पर, तो ये हेड आएगा यहाँ पर। जो मुहावरा है वो है you have hit the nail on the head, ये है idiom. Hit the nail on the head का मतलब होता है कि बिल्कुल आपने जो है एकदम टारगेट को हंड्रेड परसेंट अचीव किया है, ये इस मुहावरे का अर्थ होता है। तो यहाँ पर हेड आ जाएगा, तो ए ऑप्शन करेक्ट है, है ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बोल रहा है चूज द करेक्ट स्पेलिंग, कि इनमें से कौन सा स्पेलिंग सही है वो बताना है। तो देखिए सिंसियरिटी की स्पेलिंग फर्स्ट ऑप्शन में जो दी है ये सही है। सिंसियरिटी का मतलब होता है कि अनुशासन से और गंभीरता से कोई काम करना, सिंसियरिटी। तो सिंसियरिटी का जो है सही स्पेलिंग फर्स्ट ऑप्शन है, करेक्ट स्पेलिंग ये आपको पूछा था, तो फिफ्टींथ का क्या हो जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर, अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन अब हमारी स्क्रीन पर आ चुका है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन मैं आपको करवा रहा हूं। बोल रहा है चूज द करेक्ट प्रोनाउन, इनमें से कौन सा प्रोनाउन आना चाहिए। ठीक है, थोड़ा सा मेरे को यहाँ पर कम करना पड़ेगा क्योंकि ऑप्शन कुछ, कुछ ऑप्शन जो है यहाँ पर छुप रहे थे। अब आ गए ऑप्शन, हाँ आ गए।
ठीक है, चलो अब देखो यहाँ पर बोल रहा है चूज द करेक्ट, कौन सा प्रोनाउन सही होगा। क्वेश्चन है dash is standing at the gate, दरवाजे पे कौन खड़ा है। तो देखो वर्ब से पहले हम लोग हमेशा किसका यूज करते हैं, सब्जेक्ट का यूज करते हैं, है ना। और दरवाजे पे कौन खड़ा है, तो दरवाजे पे कौन खड़ा है मतलब सब्जेक्ट आपका कैसा होगा, लिविंग होगा, ठीक है, सजीव होगा, वही तो दरवाजे पे खड़ा होगा। देखो हुम ऑब्जेक्ट के लिए आता है तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। विच नॉन लिविंग के लिए आता है, ये भी नहीं हो सकता। हुज जो है ये रिलेट करने के लिए आता है, किसी से जोड़ने के लिए, तो ये भी नहीं हो सकता। तो आंसर क्या हो जाएगा, हु हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 16 में फर्स्ट ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। अगला बोल रहा है fill in the blank with the appropriate article, हमें सही आर्टिकल से इसमें लगाना है। बोला they are going to dash metro station, कि वे लोग जो है कहाँ जा रहे हैं, मेट्रो स्टेशन जा रहे हैं। तो देखिए इस सेंटेंस में हम लोग मेट्रो स्टेशन को स्पेसिफिक कर रहे हैं ना, विशिष्ट बना रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं वे लोग, मेट्रो स्टेशन में जा रहे हैं। तो यहाँ पर जब भी हम लोग सेंटेंस में किसी नाउन को या प्लेस को स्पेशल करते हैं तो आर्टिकल द आता है इसमें, है ना। तो सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा डियर फ्रेंड्स। अगला देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पे आ गए हैं, है ना। 18 आ गया है दोस्तों, बस जुड़े रहिए आप। अभी हम लोग इंग्लिश के पेपर का सॉल्यूशन जल्दी कंप्लीट करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 18 आपको बोल रहा है identify the adjective from the given options. हमें वो वर्ड बताना है जो एडजेक्टिव है, विशेषण है। तो देखो सी का सेकंड फॉर्म होता है सो, तो ये तो वर्ब है, है ना। टू क्या है, टू प्रेपोजिशन है। टू क्या है, प्रेपोजिशन है। हिज क्या है, तो हिज जो है ये तो प्रोनाउन है, पजेसिव एडजेक्टिव भी बोलते हैं इसको। तो ऑनेस्ट आ जाएगा आंसर, क्योंकि ऑनेस्ट क्या है, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव क्या होता है, जो नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी बताता है। जैसे मैंने कहा ऑनेस्ट बॉय, कैसा लड़का, ईमानदार लड़का, तो बॉय नाउन की क्वालिटी बताई ना, तो इसलिए ऑनेस्ट एडजेक्टिव हो गया इसमें। ये आंसर यही पूछा था कि एडजेक्टिव बताओ। अगला बोल रहा है question number 19, choose the correct preposition to complete the following sentence. हमें वो प्रेपोजिशन लगाना है जो सेंटेंस को ठीक कर दे। तो बोल रहा है the restaurant is dash the school, restaurant जो है स्कूल के डैश है। तो देखो अप दी स्कूल नहीं हो सकता, रेस्टोरेंट जो है अप नहीं हो सकता, ओके, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। Restaurant is along the school, along का मतलब होता है स्कूल के साथ साथ, तो स्कूल के साथ साथ रेस्टोरेंट है, ऐसा भी नहीं हो सकता। The restaurant is between the school, between the school कैसे हो जाएगा, स्कूल के बीच में तो रेस्टोरेंट हो नहीं सकता, तो बिहाइंड द स्कूल, ये सबसे अप्रोप्रिएट प्रेपोजिशन होगा कि रेस्टोरेंट जो है वो स्कूल के कहाँ है, पीछे है। ओके, तो सेकंड इज करेक्ट।
चलो, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी देख लो भाई। बोल रहा है complete the following sentence by choosing the correct option. हमें वो ऑप्शन बताना है जो सेंटेंस को कंप्लीट करे। सेंटेंस है कि they left dash shoes on the floor as dash was no space on the shoe rack. कि उन्होंने अपने जूते फ्लोर पे छोड़ दिए, क्यों? क्योंकि शू रैक में जगह नहीं थी। तो दे लेफ्ट, अब दे से जोड़ रहे हैं तो दे से जोड़ने के लिए दे का पजेसिव चाहिए, तो दे का पजेसिव क्या होता है? देयर। तो देयर आएगा पहले ऑप्शन में, एज, और फिर आगे क्या आएगा? देयर, क्योंकि वहां पर जूते रखने के लिए स्पेस नहीं थी, as there was no space on on the shoe rack. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में सेकंड ऑप्शन करेक्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अब जो है माय डियर फ्रेंड्स, ये पैसेज आ गया है हमारे पास एक, ठीक है। तो पैसेज जो है इसको मैं फटाफट आपको पढ़ के बता देता हूँ। बहुत इजी पेपर आया है आज, ठीक है। अगर कोई student इस पेपर में पास नहीं हो पा रहा है तो student की गलती है कहीं ना कहीं, उसने पढ़ाई नहीं करी अच्छे से। पेपर बहुत इजी आया है, फटाफट से देखो पैसेज, पैसेज भी बहुत इजी आया है। बोल रहा है if you want to send a letter by post today you have to paste a stamp on the envelope. कि अगर आज के समय में, आज के युग में आपको किसी को पत्र भेजना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो जो लिफाफा होता है, एनवेलप लिफाफा बोलते हैं जिसमें लेटर लिख के डालते हैं, उस पर आपको एक स्टैंप लगानी पड़ती है, स्टैम्प मोहर को बोलते हैं, ठीक है। But long ago there was no, there were no stamps, लेकिन बहुत समय पहले हमारे पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं था कि हम लोग लेटर लिख के एनवेलप में रख के और उस पर स्टैंप लगाते थे। तो हम लोग उस समय क्या करते थे, people who wanted to send a letter would fold it and stick it with the wax. उस पुराने जमाने में क्या होता था कि जो भी लोग पत्र लिखना चाहते थे वो पत्र लिख के एनवेलप में रख के और वैक्स से, यानी एक तरीके का पेस्ट मटेरियल आ गया चिपकाने का, उससे चिपका चिपका देते थे, उस लिफाफे में डाल के लिफाफे को चिपका देते थे वैक्स से। फिर क्या होता था, then the post office would send the letter and the person who got it would have to pay for receiving the letter. ओहो, फिर क्या होता था कि आप इतना करके और पोस्ट ऑफिस में जाके दे के आ जाते थे लेटर, और पोस्ट ऑफिस में पोस्टमैन को बता देते थे एड्रेस जिसको वो आपको लेटर भेजना है, तो वो जाके उसको लेटर दे देता था ले जाके। और फिर वहां क्या होता था दोस्तों, वहां पे फिर वो जिसको वो लेटर मिलता था वो उसका पैसा देता था। बोलो कितनी बे, कितनी बेकार बात है कि भाई एक तो आप लेटर ले और उसका पैसा भी दो, है ना। तो ये था पुराने जमाने में। फिर बोला था first stamp was printed in England. पहला जो स्टैंप बना था, जो मोहर बनी थी, वो कहाँ बनी थी फ्रेंड्स? इंग्लैंड में बनी थी। बोल रहा है it was black and had a picture of Queen Victoria in it. Kali colour की स्टैंप थी। ये स्टैंप का फोटो भी इन्होंने दिखाया है, लेकिन वो यहाँ पे छुप रहा है, मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ आपको। तो बता रहा हूँ कि एक आपको पिक्चर, वो स्टैम्प पे एक फोटो आती थी ऐसे और और उसमें क्या होता था, क्वीन विक्टोरिया जो इंग्लैंड की महारानी थी उसकी तस्वीर होती थी, है ना। It cost one penny the British पैसा।
और उसका एक पेनी मतलब एक रुपया या एक पैसा उसका लगता था ब्रिटिश उसके अंदर। That is why it called the penny black. इसलिए उस स्टैम्प का नाम भी क्या पड़ गया, पेनी ब्लैक, क्योंकि एक पेनी एक पैसा या एक रुपया उसका लगता था, तो एक रुपए की स्टैम्प, ऐसा उसका नाम भी पड़ गया था। The hobby of collecting stamps is known as philately. और पुराने ज़माने में लोग जो है वो स्टैम्प्स को इकट्ठा करते थे, ये लोगों की शौक होती थी, हॉबी होती थी, और उस हॉबी को क्या नाम दे दिया जाता था, फिलेटली नाम दे दिया जाता था, ठीक है। Stamps have been bought out in many shapes and size. और स्टैम्प्स जो है वो अलग अलग आकार में, अलग अलग साइजेस में खरी आई मार्केट में। Some stamps are very valuable and can sell for a lot of money. और बहुत सारी मोहरें तो इतनी कीमती हैं कि उनके लिए लोग बहुत सारा पैसा भी देते हैं खरीदने के लिए, ठीक है। तो this was your passage. Now the first question after the passage, पहला क्वेश्चन बहुत ही इजी पेपर और बहुत ही इजी क्वेश्चन। और यहाँ पर देखिए पहला जो आपका ये आ गया ना पैसेज, तो इसमें देखिए पहला क्वेश्चन बोल रहा है the first stamp was printed in, पहली स्टैम्प कहाँ बनी थी, तो इंग्लैंड में बनी थी, तो सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट है। बाईसवां बोल रहा है चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, सही स्टेटमेंट बताना है। तो the first stamp had a picture of Queen Victoria, पहली स्टैम्प पे किसकी तस्वीर थी, क्वीन विक्टोरिया की थी, ऑब्वियसली सही है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। आगे चलो, क्वेश्चन नंबर 23 आ गया है भाई। क्वेश्चन नंबर 23, 23 देखो, 23 बोल रहा है the hobby of collecting stamps, stamps collect करने की जो हॉबी है उसको क्या बोलते हैं, फिलेटली बोलते हैं। 4 नंबर सही हो जाएगा। चौथा है 24, it was black and had a picture of Queen Victoria, कि वो जो स्टैम्प था वो काला था और उस पर क्वीन विक्टोरिया का तस्वीर था। तो बोल रहा है कि ब्लैक का पार्ट ऑफ स्पीच क्या होगा, तो देखिए ब्लैक जो है ये कलर है, है ना, और ये किसी चीज की क्वालिटी बताएगा। तो जो भी वर्ड किसी चीज की क्वालिटी बताता है, गुण बताता है, वो विशेषण होता है इंग्लिश में, तो एडजेक्टिव हो जाएगा इसमें। 3 नंबर ऑप्शन करेक्ट है। लास्ट बोल रहा है choose the opposite of send, send का विलोम शब्द बताना है, तो सेंड का मतलब भेजना, तो उल्टा क्या हो जाएगा, प्राप्त करना, यानी कि रिसीव। तो 25 में कौन सा हो जाएगा, 1 नंबर ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जो है इंग्लिश सेक्शन का जो सॉल्यूशन है वो करेक्ट हो गया। मैंने जो आपको करवाया है ये सेक्शन जे के लिए करवाया है, ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। और अब आपके बीच में नेक्स्ट, अ, जीके का सॉल्यूशन कराने के लिए हमारे संजीव सर जो है वो आने वाले हैं, तो आप सब लोग रुके, रुके रहें, जुड़े रहें। आइए सर।
तो अब आगे का सॉल्यूशन जो है वो आपको संजीव सर करवाएंगे। चलिए, तो मैं एक बार सर को थोड़ा सा जीके वाला जो पार्ट है वो दिखा के तो मैथ्स चल रहा है और मैथ्स मैथ्स के आगे आपको जीके में ये लीजिए, ये जीके जनरल नॉलेज आ गया है। सर को थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि सर यहाँ से आप जो है इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं, यहाँ से आपको पेन मिल जाएगा और जैसे आप पेन पे क्लिक कर लेंगे फिर आप यूज़ कर सकते हैं।
ठीक है सर,
और जब आप इसको आगे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ से इसको हटाना पड़ेगा, फिर ये स्क्रॉल होगा, फिर आपको पेन दोबारा लेना।
ठीक है सर, अच्छा ठीक है sir, okay sir, thank you sir.
ठीक है sir.
ठीक है, नमस्कार सभी बच्चों को। जैसा कि हम जीके का पेपर देख रहे हैं, जीके का पेपर न हार्ड ज़्यादा है न इजी ज़्यादा है, एक एवरेज सा बैलेंस्ड पेपर है। और आपको सबको ये ध्यान रखना है कि जीके के अंदर बहुत से क्वेश्चंस ऐसे भी आते हैं जो हमारे आउट ऑफ द बॉक्स आते हैं, आउट ऑफ द सिलेबस आते हैं। इसी को हम अब आगे डिस्कस करना स्टार्ट कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है आपके पॉलिटी से है, पॉलिटी के अंदर दिया हुआ है, Who appoints the Prime Minister of India? Prime Minister of India को अपॉइंट कौन करता है? तो इसका आंसर वन है, इसका आंसर वन रहेगा। ओके, इसका फर्स्ट का आंसर आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आएगा। ओके, ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे आता है, Kolkata is located on the banks of which river? पूछा गया है कि कौन से रिवर पे किनारे पे हमारा कोलकाता सिचुएटेड है। कोलकाता हमारे हुगली रिवर के बैंक्स पे सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, choose the correct option.
दिस स्टेटमेंट दिया गया है, this place located in Gwalior was built by the Maharaja of Gwalior Jayraj Jayaji Rao Scindia. It has Italian and Tuscan style of architecture and is not a museum. एक फोर्ट है जिसके अंदर एक पैलेस के बारे में पूछा गया है। ये कौन सा, ये कौन से फोर्ट का हमको नाम दिया गया है ग्वालियर का, और पैलेस के बारे में पूछा कौन सा पैलेस है, तो इसका आंसर जयविलास पैलेस है, जो कि हमने हमारे क्लास के अंदर डिस्कस किया हुआ था। इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, जयविलास पैलेस। नेक्स्ट हमारे 79 क्वेश्चन में है, in Ramayana where did Lord Shri Ram marry Sita. Shri Ram ji के जीवन से दो क्वेश्चन देखने को मिले हैं हमको यहाँ पे। अभी एक और क्वेश्चन भी आएगा, क्योंकि अभी लेटेस्ट हम देख रहे हैं कि हमारे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, एक बहुत बड़ा टेंपल जो कि अयोध्या के अंदर बनाया जा रहा है, श्री राम जी का जो बर्थ प्लेस है, इसीलिए काफ़ी न्यूज़ में रहा था, इस कारण से पूछा गया है। क्वेश्चन है, in Ramayana where did Lord Ram Shri marry Sita. Option है इसके अंदर अयोध्या, पंचवटी, चित्रकूट, जनकपुर। इसका आंसर 4 है, जनकपुर इसका आंसर रहेगा। इसका आंसर आपके जनकपुर रहेगा, जनकपुर इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, चूज द करेक्ट ऑप्शन। पूछा गया है food is stored in the roots of. पूछा गया कि फूड है वो किस प्लांट के रूट के अंदर स्टोर रहता है। ये हमारे क्लास में डिस्कस किया हुआ क्वेश्चन है, जिसका आंसर है स्वीट पोटैटो। स्वीट पोटैटो का जो रूट वाला पोर्शन होता है उसके अंदर फूड स्टोर रहता है। स्वीट पोटैटो इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूज द करेक्ट ऑप्शन। पूछा गया है dash is the fastest healing body part. पूछा गया कौन सा पार्ट है जो फास्टेस्ट हीलिंग है हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर। इसका आंसर आपके टंग आना चाहिए। नॉर्मली इसका आंसर होता है माउथ। माउथ के अंदर हमारे नेचुरल हीलिंग पार्ट हमेशा ही रहता है। कभी भी हमारे चोट लगती है तो बहुत जल्दी हील हो जाता है, हमको फील नहीं होता है लेकिन वो हील हो जाता है। लेकिन माउथ ऑप्शन नहीं है, लेकिन टंग भी माउथ के अंदर ही होता है, तो टंग के ऊपर भी कई बार खाते वक्त जब हमारे कट लग जाता है तो वो हील बहुत जल्दी होता है, इसीलिए इसका आंसर टंग ही आएगा। Dash is the fastest healing body part, तो इसका आंसर टंग होगा।
नेक्स्ट है, Ayodhya is located on the banks of the river. पूछा गया है अयोध्या कौन सी नदी के किनारे सिचुएटेड है। आपको मैं पहले ही बता चुका हूं कि अभी यूपी के अंदर, अयोध्या के अंदर बहुत बड़ा राम मंदिर बन रहा है, जिस कारण से न्यूज में काफी रहा है, इसीलिए दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसीलिए इसका आंसर रहेगा सरयू। आंसर 82 का सरयू है, सरयू नदी के किनारे अयोध्या बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके है, ठीक, नेक्स्ट पूछन क्वेश्चन है, Sanjana found that as a seed germinates and seedling turns into a young plant, the size of the seed leaves gradually becomes smaller. इसके अंदर पूछा गया है, एक नाम दिया गया है, स्टेटमेंट क्वेश्चन भी दिया गया है, ऐसा पिछले साल भी हुआ था। अब इसी पैटर्न पे आगे भी आने वाले टाइम में भी क्वेश्चन आएंगे कि एक स्टेटमेंट दिया जाएगा और उस पर आपको समझ कर आंसर करना है। क्वेश्चन में है seed germinates and seedling turns into a young plant. Seed germinate होता है और वो एक यंग प्लांट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। The size of the seed leaves gradually becomes smaller. जो सीड के लीव्स के साइड में जो लीव्स होते हैं वो धीरे धीरे एकदम से छोटे हो जाते हैं। वो किस क्या चीज है, वो क्यों हो रहे हैं, वो ही पूछा गया है। इसका आंसर है the seed leaves are absorbed back into the seed coat. हम देखते हैं सीड का एक कोट होता है, वही जो सीड लीव्स हैं वही धीरे धीरे बाद में सीड कोट बनेंगे, इसीलिए वो वापस एब्जॉर्ब्ड बैक हो जाती हैं। इसका आंसर आपका ए आएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 84 है, animal which can survive without water for a long time in desert. पूछा गया है कि कौन सा एनिमल है जो डेजर्ट के अंदर काफी लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव कर सकता है बिना पानी के। ये आप लोग सभी जानते हैं, इसका आंसर कैमल है और कैमल को ही शीप ऑफ डेजर्ट भी कहा जाता है। आपके डेजर्ट वाला चैप्टर रहता है जिस कारण से ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए इसका आंसर 4 हो जाएगा कैमल। नेक्स्ट है the only species where the males bear the young. ये काफी कॉन्ट्राडिक्टरी क्वेश्चन नहीं कहेंगे, लेकिन बहुत ज्यादा ब्रॉड स्पेक्ट्रम ले लिया गया है कि एक सिक्स क्लास के student के लिए ये क्वेश्चन जानना वो जान सकता है जिसका इंटरेस्ट ज्योग्राफी के अंदर, नेशनल ज्योग्राफी वगैरह में ज्यादा हो। इसका आंसर आपका सी हॉर्स रहेगा।
सी हॉर्स ही ऐसा है जो कि मेल होते हुए भी जो यंग वंस को बियर करता है। ये एक एक्सेप्शन केस है, इसलिए एक्सेप्शन केस पूछा जाता है। इसके अंदर बाकी जो ऑप्शन है, डॉल्फिन है, मैम, वेल है, ये दोनों मैमल्स हैं, टॉर्टोइज आपका है, ये एम्फीबियन है, ये आंसर में नहीं आएंगे, इसका आंसर सी हॉर्स ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोक डांस से पूछा गया है, फोक डांस आपके सिलेबस के अंदर भी है। Singlis Cham dance is related to which state? इसका आंसर आपका सिक्किम हो जाएगा। नेक्स्ट है, the instrument use to measure the speed of vehicle. Vehicle के स्पीड को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज होता है वो पूछा गया है। इसका आंसर ए है, स्पीडोमीटर। आपके साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट करके टॉपिक दिया गया है, उसी का ये क्वेश्चन है। इसके अंदर जो बाकी इंस्ट्रूमेंट दिए हुए हैं, ओडोमीटर, टेकोमीटर एंड फोटोमीटर, ये लाइट के लिए है, ओडोमीटर आपका डिस्टेंस के लिए होता है, टेकोमीटर आपका आरपीएम के लिए होता है। ये सारे हमारे क्लास में डिस्कस किए जा चुके हैं, उसी का ये क्वेश्चन आया है। नेक्स्ट है, a sport where people use a board with small wheels. ये आपने जनरली यूज किया होगा, बहुत से स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने यूज किया हुआ है, बहुत ने वीडियोस वगैरह में देखा होगा। इस, ये क्वेश्चन में पूछा गया है, एक स्पोर्ट है जिसके अंदर एक बोर्ड होता है और बोर्ड में छोटे-छोटे टायर लगे रहते हैं, छोटे-छोटे टायर लगे थे। क्वेश्चन के अंदर ही आंसर छिपा हुआ है, बोर्ड बोल रहा है ये, और एक ही ऑप्शन है जहां बोर्डिंग दिया हुआ है, स्केट बोर्डिंग। स्केट बोर्डिंग आप देखते हैं, एक बोर्ड आता है, सिंथेटिक बोर्ड आता है, नी-, नीचे चार छोटे-छोटे टायर होते हैं, उस पर चढ़ के हम स्केटिंग करते हैं। जो स्पोर्ट किया जाता है उसको स्केटिंग बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, this award is also known as the lotus decoration and is India second highest civilian award. आपको मैं बता दूं, हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ दिक्कत आई हो कि लोटस डेकोरेशन क्या रहता है वगैरह वैसे, लेकिन अवार्ड्स का जो चैप्टर दिया गया है उसमें हमने बताया हुआ है कि highest civilian award Bharat Ratna होता है और सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है वो आपका पद्म विभूषण होता है, और पद्म विभूषण आपके ऑप्शन टू है, ऑप्शन टू आएगा। जिनको इनका ऑर्डर पता है वो आंसर इसका करेक्ट कर देगा। Next question number 90, dash is the first sports person to win the Padma Vibhushan award in 2007। Sports and awards करके आपके टॉपिक है, उसका क्वेश्चन आया है। इसके अंदर पूछा गया कौन सा स्पोर्ट्स पर्सन है जिसको सबसे पहले पद्म विभूषण अवार्ड मिला गया था और 2007 के अंदर मिला था। इन, इसका आंसर विश्वनाथन आनंद है, जो कि हमारे चेस प्लेयर हैं। चेस प्लेयर हैं, सबसे पहले इनको मिला, मिला था, ग्रैंड मास्टर भी हैं, इनको ही मिला हुआ है सबसे पहले Padma Vibhushan. Next question number 91 है, choose the correct option to fill in the blanks. आपको एक स्टेटमेंट दिया गया है, इसके अंदर पूछा है यहाँ पर क्या आएगा। क्वेश्चन है, स्टेटमेंट है, mountains arranged in a line is known as. Mountains एक लाइन में रहते हैं उसको क्या बोला जाता है? उसको माउंटेन रेंज बोला जाता है, माउंटेन रेंज बोला जाता है।
आंसर ए आएगा, इसका क्लास का डिस्कस किया हुआ क्वेश्चन है। इसके अंदर फोल्ड माउंटेन्स बताए, फोल्ड माउंटेन्स दो प्लेट्स जब आपस में टकराते हैं तो फोल्ड माउंटेन्स बनते हैं। पीक माउंटेन पीक चोटी को कहा जाता है। टेबल माउंटेन एक तरह से प्लेट्यू हो जाएगा, उसको ऊपर से जो थोड़ा फ्लैट रहे उसको टेबल माउंटेन कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct option. Correct option पूछा गया है। स्टेटमेंट है water is known as the universal solvent because. पहली बात आपको बता दें ये यूनिवर्सल सॉल्वेंट क्या जी, वाटर यूनिवर्सल सॉल्वेंट है मतलब ऐसा जो सभी को अपने अंदर घुला लेता है, मोस्ट ऑफ द ऑब्जेक्ट्स जो हम पानी में घोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम चीनी मिलाते हैं पानी में घुल जाता है, नमक मिलाते हैं पानी में घुल जाता है, और भी बहुत सारे कलर्स आते हैं जो कि पानी में घुल जाते हैं। Because water is the universal solvent, इस कारण से ही पानी के अंदर घुल जाते हैं। तो इसमें पूछा गया है कि किस कारण से, इसका आंसर है it can dissolve many substances. पानी बहुत सारे सब्सटेंसेस को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है, इसीलिए इसको यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोला गया है। ऑप्शन 4 आंसर है 92 का। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 93 आता है, which animal was represented on the mascot of Delhi Asian Games 1982। ये काफी ब्रॉड क्वेश्चन आ गया है क्योंकि नॉर्मली हम नहीं पढ़ते हैं कि 1982 के एशियन गेम्स का मैस्कट क्या होगा। हम करंट अफेयर्स को जरूर देखते रहते हैं लेकिन ये नहीं पढ़ते हैं। इसका आंसर एलिफेंट, एलिफेंट अप्पू करके एक मैस्कट बनाया गया था 1982 एशियन गेम्स के दौरान, इसीलिए इसका मैस्कट आपका अप्पू है, एलिफेंट है। 94 है, the deficiency of which of the following vitamins causes rickets. Rickets किस विटामिन की कमी से होता है ये पूछा गया है। आंसर इसका 2 है, विटामिन डी। ये सब कुछ डिस्कस किया हुआ है क्लास के अंदर, विटामिन डी के कारण ही रिकेट्स होता है। नेक्स्ट है, who was the first governor general of independent India. Independent India के फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे ये पूछा गया है। फर्स्ट गवर्नर जनरल आपके लॉर्ड माउंटबेटन आएंगे, क्योंकि इंडिपेंडेंट इंडिया के होने के बाद में भी लॉर्ड माउंटबेटन ही गवर्नर जनरल रहे थे। यदि क्वेश्चन में पूछा जाता first Indian governor general of independent India तो सी राजागोपालाचारी ऑप्शन ही हो जाता, लेकिन इसका आंसर 3 होगा। नेक्स्ट है, identify the Indian nuclear physicist who was founding director and professor of physics at the Tata Institute of Fundamental Research. ये टी आई एफ आर है, टी आई एफ आर होता है। इसमें इसका आंसर आपका होमी जहांगीर भाभा। आपने कई बार सुना होगा भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, वो इन्हीं के नाम पर है क्योंकि यही हमारे जो न्यूक्लियर प्रोग्राम था उनके जनक है। विक्रम साराभाई हमारे स्पेस प्रोग्राम के जनक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, 97, when was Bangladesh formed? Bangladesh कब बना था ये पूछा गया है। Bangladesh was formed in 1971। Answer इसका 1 हो जाएगा, क्योंकि 1971 में इंडिया पाकिस्तान का वॉर होता है, उस दौरान ही बांग्लादेश को बनाया जाता है। नेक्स्ट 98 है, choose the correct option. Correct पूछा गया, the United Nations was founded in, कौन से ईयर में फाउंडेड हुआ था? ये 1945 आएगा, इसका आंसर 1945 है। 24 अक्टूबर यूएन डे होता है 1945, यही इसका आंसर है। नेक्स्ट आपके 99 क्वेश्चन है, identify from the following disease related to brain. Brain से रिलेटेड कौन सा डिजीज है ये पूछा गया है। आपने बहुत सारे सुना भी होगा, माइग्रेन होता है। आपके कुछ हो सकता है कुछ फैमिलीज में जिनको जिनको कभी-कभी सर दर्द होता है, अचानक होने लग जाता है, कभी टेंशन से होने लग जाता है, वो माइग्रेन ही है जिसके कारण होने लग जाता है। थोड़ी देर में वापस सही भी हो जाता है, नेचुरली होता है, नेचुरली ठीक भी हो जाता है। अदर केसेस में कई बार होता है जब बढ़ जाता है। माइग्रेन हमारे ब्रेन से रिलेटेड डिजीज है। डायबिटीज आप जानते हैं शुगर से होता है, जॉन्डिस आपको जानते हैं, मेनिंजाइटिस आप जानते हैं, आपकी स्किन वगैरह रैशेस हो जाते हैं, बैक पेन, कमर पेन इनमें हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है last 100, choose the correct option पूछा गया है। उसमें है cow dung can be used as a manure as it is rich in. Manure खाद को बोला जाता है और पूछा गया है जो काउ डंग जिसको हम गोबर बोलते हैं कि वो खाद के लिए यूज किया जा सकता है, क्यों, उसके अंदर ऐसी क्या चीज होती है जिस कारण से उसको यूज किया जा सकता है। इसका आंसर आपके 1 होगा, नाइट्रोजन। नाइट्रोजन होता है, होता उसमें कैल्शियम भी है, बट नाइट्रोजन हमारे सॉइल को अच्छे से चाहिए होता है, जिस कारण से इसका अप्रोप्रिएट आंसर 1 ही होगा, नाइट्रोजन ही होगा। इसीलिए काउडंग के अंदर नाइट्रोजन के होने के कारण हम उसको मैन्योर की तरह यूज कर सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट, हाँ सर, हाँ नेक्स्ट इसके बाद में हम देखेंगे हमारा मैथ्स वाला सेक्शन अभी सर महेश सर आके डिस्कस करेंगे। Most of the questions 20 to 22 questions हमारे क्लास में डिस्कस किए हुए क्वेश्चंस आए हैं, और बाकी जितने भी जो क्वेश्चंस थे उनके आसपास की कुछ स्टोरी भी बताई गई है। हाँ, एक दो ऐसे क्वेश्चंस हर बार ही आते हैं जो आउट ऑफ द बॉक्स आते हैं, आउट ऑफ द सिलेबस आते हैं, जिनको कवर करना मुश्किल है क्योंकि जीके का बहुत ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। हम एक टॉपिक को लेके वहां पर ख़त्म नहीं कर सकते हैं, जिस कारण से जीके को ख़त्म नहीं किया जा सकता है। अभी हम मैथ्स वाला सेक्शन निकालते हैं।
मैथ्स का भी महेश सर करेंगे। आप हमारे Rashtra Defence Academy के अंदर कभी भी एडमिशन ले सकते हैं, जो भी नेक्स्ट टाइम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। सारा सिलेबस से कराए हुए ही क्वेश्चंस आए हैं, 40 टू 45 क्वेश्चंस आपके क्लासरूम में हुए हुए हैं। ठीक है, अभी महेश सर आएंगे, वो आगे डिस्कस करेंगे। इधर से आपको आता है, ठीक।
ठीक, रेड कर दो। ठीक, वो माउस दे दो इधर। हेलो, गुड इवनिंग। वो वाला अभी मैथ का करेंगे आप सॉल्यूशन अपन लोग सारे मिलके। Good evening, Rashtra Defence Academy में स्वागत है आप सभी का। इंग्लिश और जीके का तो आपका सॉल्यूशन हो गया है, अभी मैथ का स्टार्ट करते हैं फटाफट स्पीड से देखेंगे। मैथ का कुछ क्वेश्चन थोड़े से कैलकुलेटिव है, बाकी पेपर इजी आया बिल्कुल। तो अभी देखो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन क्या है कि the normal body temperature of a human being is 37 degree Celsius. एक इंसान का नॉर्मल टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये कह रहे हैं डिग्री फ़ारेनहाइट में कितना होगा, तो ये डायरेक्ट याद ही होता है नॉर्मली तो कि 98.6 होता है या 5, तो इसमें क्या आ जाएगा 98.5। इसको सोल्व करने की भी जरूरत नहीं थी। फिर आगे वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है the difference between minus fifty and seventy two degree Celsius. 50 आपका माइनस के अंदर है और 70 प्लस में है, तो 50 माइनस फिफ्टी से आपको प्लस 72 तक जाना था। तो ये पूछ रहा है इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा। तो माइनस फिफ्टी से पहले अपन जीरो तक लेके जाएंगे तो 50 तक माइनस फिफ्टी, अब इन दोनों को ऐड कर देंगे। देखो हुआ क्या, करना क्या, माइनस से प्लस में जाना है, माइनस फिफ्टी से प्लस सेवेंटी टू तक जाना है अपने को। तो माइनस फिफ्टी की तरफ से लेफ्ट से राइट में बढ़ेंगे तब प्लस होता है आपका, plus one plus one plus one होता रहेगा। इसमें प्लस वन कर देंगे तो फोर्टी नाइन हो जाएगा, फोर्टी नाइन में प्लस वन कर देंगे तो फोर्टी एट हो जाएगा। तो ऐसे करते करते सेवेंटी टू तक जाना है। तो इन दोनों का एडिशन ही क्या आएगा, इन दोनों का डिफरेंस आएगा। 50 से 72 तक जाने के लिए इन दोनों का एडिशन ही क्या आ जाएगा, इनका डिफरेंस आ जाएगा। ये पूछ रहा है कि डिफरेंस बताना है, माइनस से प्लस में जाना है अपने को, तो कितना आ जाएगा 122 डिग्री सेल्सियस आ जाएगा। ऐड कर लो, 70 प्लस 50 करना है, 72 प्लस 50, तो 70 और 50 120 होता है, दो और ऐड कर दो तो 122 आ गया। अब आगे वाला क्या क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि 18 केजी और 5 ग्राम है, इसको केजी के अंदर लिखना है। तो 18 केजी को तो 80 लिख दिया अपन ने। अब 5 ग्राम है, 5 ग्राम है, ग्राम को केजी में कन्वर्ट करने के लिए ग्राम को 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा। 1000 से डिवाइड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, 005, तो ये कितना आ गया, 18.005 केजी आ गया। ऐसे ही आगे वाला क्या क्वेश्चन है, find the number of zeros in 1 kilometre when you convert a kilometre into millimetre. Kilometre से मिलीमीटर तक जाना है, किलोमीटर से मिलीमीटर तक जाना है, और ये पूछ रहा है उसके अंदर कितने जीरो आ जाएंगे। तो देखो ये कैसे निकालते हैं, kilometre K H D M D C M, kilometre से हेक्टामीटर, हेक्टामीटर से डेकामीटर, डेकामीटर से मीटर, मीटर से डेसीमीटर, डेसीमीटर से सेंटीमीटर, सेंटीमीटर से मिलीमीटर। तो किलोमीटर से मिलीमीटर पे बढ़ने के लिए अपन क्या करते हैं, अब देखो एक किलोमीटर में कितने हेक्टामीटर होते हैं, 10 होते हैं। एक हेक्टामीटर में कितने डेकामीटर होते हैं, वापस 10 होते हैं। तो ये सारे आगे वाले में जस्ट एक आगे बढ़ने के लिए आपको 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो सबको 10 10 से। अब इसमें अपने को देखना ही है कि कितने 10 आ रहे हैं, तो 1 2 3 4 5 6, मतलब कितने जीरो आ जाएंगे, 6 जीरोज आ जाएंगे। तो ये पूछ रहा है कि नंबर ऑफ जीरोज कितने आएंगे, तो नंबर ऑफ जीरोज कितने आ गए, 6 आ गए, ठीक है। <clears throat> ऐसे ही अब आगे आपका आ गया, हाँ अब इसमें देखो आगे वाले में क्या आ रहा है, इसमें तो 6 आ ही गया था अपना, देखो इसका तो क्या आ गया था अपना, ये आ ही गया था। इसका क्या आ गया था 122 डिग्री सेल्सियस, इसका क्या आ गया था 18.05, 18.005 किलोमीटर आ गया था। इसमें कितने नंबर ऑफ जीरोज आ गए थे, नंबर ऑफ जीरोज 6 आ गए थे। अब आगे वाला क्वेश्चन क्या है कि 99 को इसको अपने को रिप्रेजेंट रोमन न्यूमरल के अंदर लिखना है। 99 है, इसको रोमन न्यूमरल के अंदर लिखना है। तो रोमन न्यूमरल में लिखने के लिए देखो सबसे पहले 100 को रोमन न्यूमरल में कैसे लिखते हैं, 100 को, 100 को लिखने के लिए सी लिखते हैं। सी का मतलब सेंचुरी, सेंचुरी का मतलब 100।
अब ये कह रहा है 99, तो 100 में से 10 कम करना पड़ेगा, तो 100 में से 10 कम कर दिया, 10 कम करते हैं तो किधर आ जाता है, लेफ्ट साइड में, और 10 का मतलब क्या होता है, एक्स, तो 100 में से एक्स माइनस कर दिया, सी में से एक्स माइनस कर दिया, ये आ गया 90। अब अपने को 9 और लगाना है, तो 9 ये सी के आगे लगेगा। 9 क्या होता है, आई एक्स नाइन, तो सी एक्स आई एक्स हो गया आपका। 99 को ऐसे लिखेंगे। अब ये आपका क्या है कि रोमन न्यूमरल के अंदर ही आप कैलकुलेशन दे दी इन्होंने। क्या कैलकुलेशन दे दी कि एम, एम का मतलब क्या होता है, 1000। फिर कह रहा है एक्स एल, एक्स एल का मतलब क्या होता है, 40, और आगे क्या है 242, तो 1042 पहला क्या है अपना 1042, 1042। फिर क्या कह रहा है इसके अंदर ऐड करना है किसको, सी एक्स, सी एक्स, देखो कहां गया, ये रहा। अब ये तो क्या हो गया, सी अपना एक हंड्रेड हो गया, एक्स सी क्या होता है 90, तो 190 हो गया, और फिर आगे क्या है 4, तो 194, तो 1042 के अंदर क्या ऐड है 194, और माइनस आपको क्या करना है, माइनस क्या रहा है 50, 60 और 63, इसमें से 63 को माइनस कर दो तो ये कितना आएगा देख लो। 94 में से 63 को माइनस किया आपने तो 1042 तो आपका है, वैसा का वैसा ही लिख दो, और प्लस इसमें क्या कर देंगे, 4 में से 3 गया आपका 1, फिर 9 में से 6 गया 3 और 1, 131 को इसके अंदर 1042 के अंदर ऐड कर देंगे तो ये कितना आ गया 1173, 1173। अब 1173 को रोमन न्यूमरल के अंदर लिखना है। 1173 को किसमें लिखना है, रोमन न्यूमरल के अंदर लिखना है। 1 का मतलब क्या हो गया एम, या इसको के भी लिख सकते हैं, यहाँ पे एम दे रखा है तो एम आपका क्या आ गया, एम तो सबके अंदर ही है, ठीक है। 1000 के बाद में क्या आ रहा है 100, 100 क्या होता है सी, तो एम के बाद में सी किसमें आ रहा है, एम के बाद सी भी सब में ही आ रहा है, तो अपन कोई ऑप्शन काट नहीं सकते। फिर क्या कह रहा है 73, तो देखो ये कैसे लिखा जाएगा आपका, एम 1000 हो गया, उसके बाद सी 100 हो गया, 73 मतलब 50 लिखना पड़ेगा, फिर 70 दो एक्स आ गए और 3 1 2 3, तो ये देख लो M C L X X three, M C L X X three, मतलब ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन 1, ठीक है। अब आगे क्या कह रहा है, अभी तक तो कोई मुश्किल क्वेश्चन आया नहीं, सारे इजी क्वेश्चन है बिल्कुल, सारे आपके क्लास में भी करवाए हुए हैं सारे के सारे क्वेश्चन, और बिल्कुल इजी इजी क्वेश्चन थे। अब आगे लास्ट वाला, इधर इस पेज पे लास्ट वाला क्वेश्चन क्या बचा हुआ है, name the type of an angle whose measure is 29 more than the difference of 136 and 77।
क्या कह रहा है कि 136 डिग्री और 77 डिग्री का डिफरेंस, पहले उनका अंतर निकालो। तो किसका? 136 और 77 का डिफरेंस निकालना है। तो 136 में से 77 माइनस कर दो, तो 77 को आप 100 बनाओ पहले। 77 को 100 बनाने के लिए इसमें कितना ऐड करना पड़ेगा? 23 ऐड करना पड़ा। तो 23 और 36 कर दो तो आपका डिफरेंस आ जाएगा इसका। तो कितना आ गया? 959 क्या आ गया इसका डिफरेंस आ गया। 136 और 77 का डिफरेंस आ गया 59। अब ये कह रहा है जो डिफरेंस है उससे 29 ज्यादा, तो 59 से 29 ज्यादा मतलब 59 के अंदर 29 जोड़ देंगे, कितना आ गया? 9 और 9 18, हासिल 1, 5 और 2 7 और 1 8, 88 डिग्री आ गया। कितना डिग्री आ गया? 88। अब 88 डिग्री का एंगल होता है वो कौन सा एंगल होता है? राइट एंगल होता है 90 डिग्री का। और 90 डिग्री से जो कम एंगल आते हैं, जो छोटे एंगल होते हैं, वो सारे क्या होते हैं? एक्यूट एंगल। मतलब 88 क्या है आपका? एक्यूट एंगल। 0 से 90 डिग्री के बीच के एंगल को क्या बोलते हैं? एक्यूट एंगल। तो 88 क्या है अपना? एक्यूट एंगल। तो 88 आ गया एक्यूट एंगल। ठीक है सर, अब इसको ऊपर कैसे करूं? चलो भाई यहां तक देख लेना, आंसर सारे मैच कर लेना। कहां तक हो गया था? 31, 32 तक हो गया था। 32 का क्या है अपना? एक्यूट एंगल। अब देखो 33 वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, which of the angle in the given figure is larger than two right angles. दो राइट एंगल से बड़ा एंगल कौन सा है? ये ए बी सी डी चार एंगल दे रखे हैं। तो देखो राइट एंगल का साइन क्या होता है, जैसे अपना कोई भी फिगर है, कोई भी फिगर दे दिया, मैं एक सेमी सर्कल बना रहा हूं, तो यहां पे मान लो मैंने ये एंगल बनाया आपका, और इसको मैं ऐसे स्क्वायर शेप का ऐसे बना देता हूं, तो ये क्या होता है, 90 डिग्री का सिंबल होता है। 180 डिग्री स्ट्रेट एंगल ये होता है। अब 180 डिग्री तो ये हो गया, इससे ज्यादा मतलब स्ट्रेट लाइन से ज्यादा। अब देखो अगर इस वाली लाइन को आगे एक्सटेंड कर दे, कोई सी को भी कर दो, चाहे इसको ही कर लो, इसको अगर आगे एक्सटेंड करते हैं तो ये तो हो गया आपका 180, इतना एंगल तो कितना हो गया 180, आगे वाला तो 90 से एक्स्ट्रा ही हो गया ना। तो सिर्फ क्या है, ओनली सी, सी एंगल ही है जो दो राइट एंगल से बड़ा है। दो राइट एंगल का मतलब 90 और 90 कितना हो गया 180। तो ओनली एंगल सी ही है जो कि 290 डिग्री एंगल से बड़ा है। 290 डिग्री मतलब 180, तो only option C, only angle C. ये सारे क्या है, एक्यूट एंगल है, दिख रहे हैं एंगल के शेप से ही पता लग रहा है कि ये क्या है, एक्यूट एंगल।
आगे वाला, read the given statement and choose the right option. Statement दे रखे हैं दो, ए और बी, दो स्टेटमेंट दे रखे हैं अपने को, और कह रहा है इनको पढ़ो और इनमें से राइट ऑप्शन बताओ कौन सा है। स्टेटमेंट ए क्या है, all chords of a circle are diameter. ये आपका सर्किल होता है और कॉर्ड क्या होता है, सरकमफ्रेंस पे ये कहीं पे दो पॉइंट मिला दो, ये कॉर्ड होती है, ठीक है। अब ये कह रहा है ये डायमीटर है क्या, ये भी कॉर्ड है आपकी, ये भी कॉर्ड है, तो ये सारी कॉर्ड डायमीटर होती है क्या, नहीं होती। तो स्टेटमेंट वन आपका क्या है, गलत। दूसरा क्या कह रहा है, diameter is the longest chord. हाँ भाई ये बात बिल्कुल सही कह रहा है कि जो कॉर्ड आपकी सेंटर को क्रॉस करते हुए और सरकमफ्रेंस पे दोनों तरफ दो पॉइंट पे मिल जाए, जैसे ये आपका सर्किल है और ये आपका सेंटर है, तो सेंटर से क्रॉस होते हुए जो कोई कॉर्ड जाके सरकमफ्रेंस पे दो पॉइंट, पॉइंट ए और पॉइंट बी पे मिल जाए सेंटर को क्रॉस होते हुए, ये भी कॉर्ड है। और ये क्या है आपकी सबसे बड़ी से बड़ी डायमीटर क्या होता है, सबसे बड़ी कॉर्ड होती है। तो दूसरा ऑप्शन मेरे को बिल्कुल सही लग रहा है, तो दूसरा ऑप्शन सही है। अब ऑप्शन में देखना पड़ेगा, ये सेकंड ऑप्शन में ही दे रखा है only statement B is true, only statement B is true, तो ऑप्शन बी आएगा इसका, ठीक है। अब इसको वापस क्रॉस करना पड़ेगा और ऊपर करना पड़ेगा। ये लो यहाँ पे आ जाते हैं। देखो यहाँ तक कितने क्वेश्चन हो गए, 25 से स्टार्ट किया था शायद, 35 तक 10 क्वेश्चन हो गए। तो इनमें से तो अभी तक मेरे को ऐसा लगा ही नहीं कि कोई क्वेश्चन टफ हो, बिल्कुल इजी इजी क्वेश्चन थे सारे के सारे ही। अब है आगे वाला, ये क्या कह रहा है, a bullock cart, bullock cart मतलब बैलगाड़ी, तांगा गाड़ी, कुछ भी बोल सकते हैं, is carrying 230 KG of sand. एक बैलगाड़ी पे 230 केजी सैंड लेके जा रहे थे, मिट्टी लेके जा रहे थे कंस्ट्रक्शन साइट पे, और कह रहा है 4.65 केजी गिर गई। 230 केजी में से 4.65 केजी मिट्टी गिर गई, मतलब पांच में से अगर 4.65 को माइनस करते हैं तो आपका 0.35 केजी बची। मतलब अगर मान लो कि पूरा का पूरा ही 230 में से पूरा का पूरा ही 5 केजी मिटा दें तो आपका कितना बचेगा, 225। तो जिसमें 225 के अलावा आ रहा है वो तो काट दो आप, इन दो ऑप्शन में आपके 225 आ रहा है। अब क्या है 0.65, तो 0.65 को 100 बनाने के लिए कितना करना पड़ेगा, 0.35, तो ये बचेगा कितना फिर 225.35। सिंपल सा इसमें माइनस ही करना था और डायरेक्ट अपन जैसे जैसे मैंने बोला वैसे आप भी इसको माइनस कर सकते थे सीधा। कैसे, 0.65 है तो 100 में से पॉइंट सिक्सटी सौ में से पैंसठ घटा लो आप तो कितने आएंगे 35, तो 0.35 आ जाएगा, दो सौ पच्चीस पॉइंट पैंतीस, two twenty five point thirty five.
अब आगे वाला क्या क्वेश्चन है, if the speed of car is reduced, car की स्पीड कम कर दी गई है, कितने से, 100 किलोमीटर पर आवर से 50 किलोमीटर पर आवर कर दी गई। मतलब स्पीड पहले कार की थी 100 किलोमीटर, अब कर दी है 50। पहले उसको कुछ टाइम लग रहा था, 100 किलोमीटर की कोई कार जा रही होगी, मान लो उसको एक घंटा लग रहा था, तो अब उसी डिस्टेंस, डिस्टेंस उतना ही है, अब उतना ही डिस्टेंस मान लिया कि 100 किलोमीटर का डिस्टेंस है और एक कार 100 किलोमीटर की स्पीड से जा रही है, तो उसको कितना टाइम लगा, distance upon speed, 100 upon 100, तो एक घंटा लग गया। तो कह रहा है अगर इसकी स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर कर दी जाए तो डिस्टेंस अपना 100 है, स्पीड 50 कर दी तो टाइम कितना हो जाएगा, 2 घंटे लग जाएंगे। मतलब टाइम डबल हो गया आपका, पहले से क्या हो गया, डबल हो गया टाइम, तो डबल हो गया, तो ये आपका ऑप्शन सी, टाइम क्या हो गया आपका, डबल हो गया इसके अंदर, ठीक है। आगे वाला भी स्पीड टाइम डिस्टेंस का है, इसमें क्या कह रहा है, a train covers a distance of 1862 kilometre with the speed of 98 kilometre per hour. कह रहा है एक ट्रेन अठारह किलोमीटर का डिस्टेंस अट्ठानवे किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर कर रहा है, तो पूछ रहा है ट्रेन को वो डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम लगेगा। डिस्टेंस क्या होता है, टाइम पूछ रहा है ना, टाइम पूछ रहा है, तो डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। तो टाइम पूछ रहा है, टाइम क्या जाएगा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस क्या दे रखी है अपने को, डिस्टेंस इसके अंदर दे रखी है 1862 और बटे क्या है अपॉन में स्पीड कितनी दे रखी है 98। अब देखो, अब सिर्फ अपने को काटना है, इसको काटोगे कैसे, कैलकुलेशन को कैसे सॉर्ट कर सकते हो। मान ले स्पीड 100 किलोमीटर हो, मान ले स्पीड 100 किलोमीटर हो, तो 100 किलोमीटर होती तो अठारह के अंदर, अठारह में अगर 100 का भाग देते तो कितनी बार जाता, अठारह पॉइंट बासठ। और स्पीड है एक्चुअल में है क्या, 100 से थोड़ी सी कम है, मतलब इससे थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगेगा, अठारह पॉइंट बासठ से थोड़ा सा ज्यादा लगेगा, तो अठारह पॉइंट बासठ से ये तो कम आ रहा है, ये हटा दो, थोड़ा सा ज्यादा, देखो 23 घंटे बहुत ज्यादा आ रहा है, 21 भी बहुत ज्यादा आ रहा है, तो कितना आ जाएगा आपका, अगर आंसर भी लगाओ तो कितना आ जाएगा, 19 आवर्स आ जाएगा, और वरना इसको प्रॉपर काटोगे तो भी कितना आएगा, 19 घंटे आएंगे आपके, ठीक है। देखो यूनिट डिजिट से चेक कर सकते हो, 19 से जाएगा तो 9 8 कितना आ जाएगा, 72, तो ऊपर 2 आ रहा है, तो 20 बार करके देख लो, 20 बार में थोड़ा ज्यादा आएगा तो फिर 19 बार करके देख लो, थोड़ा सा डिवाइड करके देखना पड़ेगा, या अपन हिट एंड ट्रायल भी कर सकते हैं, तो ये हिट एंड ट्रायल से हो जाता, एज्यूम से हो जाता, अप्रोक्स से हो जाता है, वरना तो डिवाइड है, इजी सा डिवाइड था इसमें। अब आगे वाला क्या क्वेश्चन है, find the sum of 4 digit ग्रेटेस्ट नंबर, चार डिजिट का greatest number and six digit smallest number, each having three different digit. देखो क्या क्वेश्चन बना दिया इन्होंने, कह रहा है ये कि सम बताना आपको फोर डिजिट के ग्रेटेस्ट नंबर का, चार डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर लेना है। तो चार डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर तो नाइन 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 ले सकते थे, लेकिन ये कह रहा है उसमें तीन अलग अलग डिजिट होने चाहिए। तो तीन अलग अलग, देखो यहाँ पे कह रहा है थ्री डिफरेंट डिजिट होने चाहिए, हैविंग थ्री डिफरेंट डिजिट। तो तीन अलग अलग, मान लो एक तो नौ ले लिया, चार डिजिट का बनाना है तो एक दोबारा एक नौ ले लिया, एक क्या ले लेंगे आठ और एक सात। तो इसमें तीन अलग अलग डिजिट आ गए, एक तो आपके नाइन आ गया, एक एट आ गया और एक क्या आ गया सेवन आ गया। तीन अलग अलग डिजिट हो गए और ये चार डिजिट का सबसे बड़े से बड़ा नंबर बन गया तीन अलग अलग नंबर से। तो पहली कंडीशन तो ये हो गई आपकी। अब दूसरा क्या कह रहा है, सिक्स डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर, छह डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर, छह डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर मतलब एक के आगे अगर पांच जीरो लगा देते हैं, वन के आगे अगर फाइव जीरो लगा देते हैं, तो ये तो हो गया अपना सिक्स डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर। क्या हो गया, सिक्स डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर। लेकिन ये क्या कह रहा है कि इसमें तीन अलग अलग डिजिट आने चाहिए। तो सबसे छोटा तो जीरो होता है, जीरो भी इसमें आ गया, उसके बाद वन होता है, वन भी इसमें आ गया। अगर टू और ले आए तो टू कहाँ पे लाएंगे, ये लास्ट में यहाँ टू लगा दें, इस जीरो की जगह अगर टू लगा दे तो इसमें क्या क्या तीन अलग अलग डिजिट हो गए और ये सिक्स डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर बन गया। तो जीरो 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 यहाँ पे टू लगा दिया और इधर क्या था अपना एक जीरो और, और वन। तो अब इनका सम करना था, तो सात और दो नौ, eight nine nine zero one, तो one zero double nine eight nine, one zero double nine eight nine, option B. अब ये देखो इसने जल्दीबाजी में कोई मिस्टेक कर दी, ये नहीं आएगा, क्या आएगा one zero double nine eight nine. आगे वाला क्या क्वेश्चन है कि सबट्रैक्ट 28,576, 28,576 को सबट्रैक्ट करो, किसमें से, from the sum of least and greatest of five digit number formed using. मतलब ये एक पांच डिजिट अलग अलग दे रखे हैं, इनसे कह रहा है इनसे एक तो बड़े से बड़ा नंबर बनाओ, एक छोटे से छोटा नंबर बनाओ, उनको ऐड करो, जो सम आ जाए उसमें से इसको माइनस करना है, फिर आपका आंसर क्या आ रहा है वो पूछ रहा है। तो क्या क्या डिजिट है, सबसे पहले आपका एट आ गया, फिर क्या फाइव थ्री वन जीरो। तो ये तो इन पांच नंबर से पांच अलग अलग डिजिट हैं, इनसे सबसे बड़ी से बड़ी संख्या ये बन गई। छोटी से छोटी क्या बन जाएगी, तो जीरो तो पहले लगाएंगे नहीं, जीरो लगाते तो डिजिट हो जाएगा चार नंबर का। तो सबसे पहले क्या आ गया वन, फिर क्या जीरो, फिर क्या थ्री फाइव एट, ये छोटे से छोटा नंबर आ गया। और इन दोनों को ऐड कर दो, जोड़ दो, आठ छः छः पाँच नौ, तो आपका इन पाँच नंबर से सबसे छोटे से छोटा और बड़े से बड़े का सम कितना आ गया, पिचानवे हजार छह सौ अड़सठ। और इसमें से क्या घटाना है, कह रहा अट्ठाईस हजार पांच सौ छिहत्तर को सब्ट्रैक्ट करना है, तो सब्ट्रैक्ट कर देंगे इसमें से। आठ में से छह गया दो, तो यूनिट डिजिट पे दो यहाँ पे भी आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है, ठीक है। फिर आगे भी और चलना पड़ेगा। फिर देखो यहाँ पे छह में से सात जाएगा नहीं, तो एक कैरी कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा सोलह, सोलह में से सात जाएगा तो क्या बचेगा आपके नाइन, सोलह में से सात जाएगा नाइन। अब देखो यहाँ पे नाइन आ नहीं रहा, ऑप्शन तो अपना ये है, मतलब आंसर तो ये आ गया, ठीक है। फिर देख लेते हैं, यहाँ से वन इधर कैरी चला गया था तो ये फाइव में से फाइव गया, जीरो आ गया। फिर इधर क्या आ जाएगा, पंद्रह में से आठ गया तो सात, और आठ में से दो गया तो छह, तो sixty seven thousand ninety two option A. सिर्फ इसमें प्लस माइनस था और कुछ नहीं था। क्वेश्चन को समझ के और प्लस माइनस, एक बार एडिशन करना था, एक बार सब्ट्रैक्शन करना था, एक बार जोड़ना था, एक बार घटाना था, बस और कुछ भी नहीं था इसके अंदर। आगे वाला आपका क्वेश्चन है, the complement of one fourth of a straight angle. Straight angle क्या होता है? 180 डिग्री के एंगल को बोलते हैं स्ट्रेट एंगल। 180 डिग्री के एंगल को क्या बोलते हैं? Straight angle. फिर क्या कह रहा है, कॉम्प्लीमेंट बताना है अपने को किसका, one fourth of straight angle. तो इसका वन फोर्थ एक बटे चार कर दो तो कितना आ जाएगा, पैंतालीस। तो 45 डिग्री का ये पूछ रहा है कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? जिन दो एंगल्स का सम 90 डिग्री होता है वो तो क्या होते हैं, आपस में कॉम्प्लीमेंट होते हैं एंगल। और जिन दो एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है वो क्या होते हैं, सप्लीमेंट होते हैं। सी पहले आता है तो कॉम्प्लीमेंट, एस बाद में आता है तो सप्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट मतलब सी, तो छोटा जो सम होगा वो सी का आ जाएगा और बड़ा सम होगा वो किसका आ जाएगा, एस का। तो 45 का कॉम्प्लीमेंट कितना आ जाएगा, 45 का कॉम्प्लीमेंट एंगल आ जाएगा आपका 45 ही। तो ऑप्शन में देख लो 45 किसमें, ऑप्शन में 45 नहीं दे रखा, ऑप्शन में दे रखा है एक्यूट एंगल, तो एक्यूट एंगल है ही अपना 45 डिग्री, ऑप्शन ए आ जाएगा। फिर कह रहा है राइट एंगल, ये नहीं आएगा, ऑब्ट्यूज एंगल ये भी नहीं आएगा, हाफ ऑफ राइट एंगल, इसमें तो डी भी आ रहा है आंसर, ए और डी दोनों कैसे, अच्छा अच्छा ये नीचे देखो इनमें क्या कह रहा है, ए और डी, ये देखो ऑप्शन फोर, इसमें क्या कह रहा है, ए और डी दोनों किसमें आ रहे हैं, ऑप्शन फोर में आ रहे हैं, ए और डी ऑप्शन फोर के अंदर दोनों आ रहे हैं, तो दोनों सही है। ए वाला स्टेटमेंट भी सही है कि 45 डिग्री एक्यूट एंगल होता है, और बाद में डी क्या कर रहा है, हाफ ऑफ राइट एंगल, तो राइट एंगल आपका 90 डिग्री का एंगल राइट एंगल होता है, और इसका हाफ कितना आ गया 45, तो 45 डिग्री आ गया, तो दोनों में 45 45 आ रहा है आपका, तो ऑप्शन डी आ गया, ठीक है।
अब करते हैं आगे वाला क्वेश्चन। यहां तक तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं था जो नहीं हो सके, सारे क्वेश्चन क्लास में करवाए हुए, आपकी नोटबुक में करवाए हुए थे, क्लास में करवाए हुए हैं, उनमें से आया सब कुछ अभी तक तो, और कुछ मुश्किल नहीं, बिल्कुल सब इजी इजी छोटी मोटी कैलकुलेशन है और कुछ नहीं, बस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझना था और सॉल्यूशन आपके हाथ में होता। अब है 41, ये भी देखो कॉम्प्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री का आ गया वापस। एंगल इज 3 टाइम्स, एंगल क्या है, 3 times of the half of right angle, half of right angle, right angle कितना डिग्री होता है, 90 डिग्री, इसका हाफ मतलब कितना हो गया, 45 डिग्री, तो 45 डिग्री इसका हाफ हो गया। अब ये कह रहा है angle is 3 times of half, अब इसका 3 टाइम्स पूछ रहा है, तो इसका 3 टाइम्स कितना आ जाएगा, 135। तो ये देखो ये जो स्टेटमेंट दे रखा है ये वाला एंगल तो क्या आ गया, और इसका बताना है 135 का सप्लीमेंट बताना है। तो 130 सप्लीमेंट क्या होता है, दो एंगल्स का सम कितना हो आपका, 180 डिग्री हो, तो इनमें से कह रहा है एक एंगल थर्टी, 135 है तो दूसरा कितना आएगा, तो 180 में से 135 को माइनस कर दो, कितना आ जाएगा, 45 डिग्री, कितना आ जाएगा, 45 डिग्री। ये लो सिंपल सा कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री एंगल के दो क्वेश्चन आ गए इसके अंदर, और बिल्कुल इजी सा है ये, 5 मिनट का टॉपिक है, दो क्वेश्चन आ गए 6 नंबर के मैथ में इसमें। क्वेश्चन नंबर 42 क्या है, arrange the given fraction from least to greatest fraction, छोटे से बड़े में बताना है आपको, और will be second last place, पीछे से हाईएस्ट से दूसरे प्लेस पे कौन सा है। देखो सबसे पहले इनको अरेंज करने के लिए क्या करेंगे, इनको पॉइंटों में चेंज करना ही सबसे अच्छा तरीका रहता है। पॉइंट तीन बटे पांच को क्या लिख सकते हैं, पॉइंट छह, जीरो लगा लो, पॉइंट सिक्सटी आ गया। एक बटे तीन को क्या लिख सकते हैं, पॉइंट तैतीस, आगे चलता रहता है, point three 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 चलता रहता है, तो पॉइंट तैतीस, दो डिजिट ले लिए। इसको पांच बटे छह को क्या लिख सकते हैं, पॉइंट, देखो पॉइंट लगा दिया तो पांच के आगे जीरो आ गया, फिफ्टी हो गया, तो सिक्स से आठ टाइम्स, आठ से अड़तालीस, दो बचे, फिर वापस थ्री, तो ये क्या लिख सकते हैं, इसको एट्टी थ्री लिख सकते हैं। फिर आगे सेवन अपॉन फिफ्टीन है, इसको क्या लिख सकते हैं, देखो पंद्रह का टेबल बोलना है, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव तो इससे ऊपर चला गया, तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, फिर दस बच के, अब दस आगे की जरूरत है ही नहीं, देखो एक डिजिट से ही अपना अब आंसर आ रहा है। तो अब इस इनको अरेंज करना है, ये क्या कह रहा है, लीस्ट टू ग्रेटेस्ट, छोटे से बड़ा, सबसे छोटा क्या है, point three three, point three three क्या था आपका, वन बाई थ्री। उसके बाद क्या है, पॉइंट फोर, तो पॉइंट फोर क्या आ रहा है, सेवन बाई फिफ्टीन।
फिर क्या आ रहा है? पॉइंट सिक्स ज़ीरो, तो पॉइंट सिक्स ज़ीरो क्या था? थ्री बाई फाइव। और उसके बाद में क्या है? पांच बटे छह। तो सबसे बड़ा क्या आ गया? पांच बटे छह। ये कह रहा है लास्ट से सेकंड, तो लास्ट से सेकंड अपना क्या आ रहा है? ये आ रहा है। लास्ट से सेकंड क्या आ रहा है? थ्री बाई फाइव। तो देखो यहाँ पे भी इस बच्चे ने कर दी गड़बड़, गलत कर दिया, तो ये नहीं क्या आएगा? Three by five. Last से सेकंड पूछ रहा है, लास्ट से सेकंड, तो लास्ट तो अपना फाइव बाई सिक्स था और लास्ट से सेकंड कौन सा आया? Three by five, point sixty. सबसे बड़ा क्या है? पॉइंट तिरासी, फिर पॉइंट साठ, फिर पॉइंट ये आगे चालीस बयालीस जो भी हो, पॉइंट फोर आगे जीरो आ जाएगा तो पॉइंट चालीस, ये कितना आ गया? पॉइंट तैतीस। तो सबसे बड़ा ये, उसके बाद ये, तो ये वाला पूछना चाह रहा है कि लास्ट से सेकंड कौन सा आएगा? ये पॉइंट सिक्सटी क्या था? थ्री बाई फाइव, तो ऑप्शन डी। आगे वाला भी फ्रैक्शन पे ही है आपका। Arrange the following fraction in ascending order, इनको बढ़ते हुए क्रम में लिखो, असेंडिंग ऑर्डर में लिखना था। अभी मैंने बताया आपको पॉइंटों में चेंज कर लो। टू बाई थ्री क्या होता है? पॉइंट सिक्स सिक्स। आपको ये याद ही करवा रखे थे क्लास में, क्लास के अंदर याद ही करवा रखे थे इस टाइप के, one by three, two by three, percentage में ये सब करवाए हुए हैं। फाइव बाई सिक्स को क्या लिखेंगे? पॉइंट एट थ्री। देखो अभी लिखा है फाइव बाई सिक्स को क्या? पॉइंट एट थ्री। तो ये खुद चाह रहे हैं, देखो आप दिमाग लगाओ तो आपने एक बार यहाँ पे कैलकुलेशन कर ली तो वापस इसको लिख सकते हो, दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। सात बटे आठ, सत्तर पॉइंट लगा दो, सत्तर में आठ का भाग दोगे तो कितना आएगा? एट एट जा कितना होता है? सिक्सटी फोर, तो अंठो अंठा चौसठ। अब देखो यहाँ पे एट आ गया, यहाँ पे एट आ गया, अब इसको ऐसे नहीं छोड़ सकते, सेकंड डिजिट भी निकालना पड़ेगा। तो एट एट जा कितना? सिक्सटी फोर, रिमाइंडर कितना बचेगा? सिक्स, सिक्स के आगे वापस जीरो, तो एट फिर सेवन जा फिफ्टी सेवन आएगा, दो डिजिट निकाल ली अपन ने, पॉइंट एट सेवन आ गया। फिर फोर्टीन का टेबल बोलो, पॉइंट लगा के फोर्टीन चौदह पंचो सत्तर, फोर्टीन सिक्स जा कितना होता है? एट्टी फोर, फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट होता है। तो यहाँ पे अगर एक जीरो आएगा आगे तो ये नाइन्टी बनता है, नाइन्टी एट तो ज्यादा चला गया, तो फोर्टीन कितना, चौदह पंचो सत्तर, चौ छह चौरासी, फोर्टीन सिक्स जा कितना होगा? एट्टी फोर, तो फोर्टीन सिक्स जा एट्टी फोर आ गया। वापस कितना बच गया रिमाइंडर? सिक्स, तो फोर्टीन वन जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी, सेवेंटी ज्यादा चला गया, फिफ्टी सिक्स लाना था, तो फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, तो ये क्या आ गया? पॉइंट सिक्स फोर। अब इनमें से असेंडिंग ऑर्डर में बढ़ते हुए क्रम में छोटे से बड़ा, तो छोटे सबसे छोटा क्या है? Point six four, point six four किसकी वैल्यू थी? नाइन अपॉन फोर्टीन की। असेंडिंग ऑर्डर में बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। इसके बाद क्या आ रहा है? सिक्सटी सिक्स क्या आ जाएगा? टू बाई थ्री। उसके बाद क्या आ रहा है? एट्टी थ्री, तो एट्टी थ्री क्या आ जाएगा? फाइव बाई सिक्स, और लास्ट में क्या आ रहा है? सेवन बाई एट। ये देख लो कौन से ऑप्शन के अंदर है, ऑप्शन डी में आ रहा है, ऑप्शन डी में आ रहा है क्या?
Nine by fourteen, seven by eight, seven by eight, option कौन सा, two by three, five by six, seven by eight, option C. देखो ये वाला ऑप्शन अपना एकदम करेक्ट मैच हो रहा है, तो क्या आ जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, चलो आगे वाला करते हैं। आगे वाला क्वेश्चन है ये, ये है रेशियो प्रोपोर्शन, रेशियो का ही है, प्रोपोर्शन तो इसमें लग ही नहीं रहा, रेशियो का ही है। Correct table below shows the price of some items in a shop. एक दुकान के अंदर कुछ सामान है, उनके प्राइस दे रखी है इन्होंने। क्या प्राइस दे रखी है? शुगर सेवेंटी टू रुपए किलो है, पर केजी प्राइस दे रखी है। राइस की एक सौ आठ है, कॉफी की दो सौ सैंतीस है, वीट की सिक्सटी थ्री है। तो अब ये पूछ रहा है क्या, कंबाइंड प्राइस ऑफ शुगर और राइस, शुगर और राइस ये है आपका वन जीरो एट में अगर सेवेंटी टू ऐड करते हैं तो शुगर और राइस की कितनी आ जाएगी, एक सौ अस्सी। फिर कह रहा है रेशियो बताना है इसका किसके साथ, कॉफी और वीट, कॉफी और वीट ये हो गया सिक्सटी थ्री और थर्टी सेवन, सिक्सटी थ्री में अगर सेवन जोड़ देते हैं तो सेवेंटी हो गया, और फिर थर्टी जोड़ देंगे तो हंड्रेड हो गया। सिक्सटी थ्री और थर्टी सेवन हंड्रेड, टू हंड्रेड पहले से है तो ये कितना आ गया थ्री हंड्रेड। जीरो से जीरो, छह से तीन बार और छह से पांच बार, तो थ्री इज टू फाइव का क्या आ गया रेशियो। तो ये बिल्कुल सही किया इस बच्चे ने, थ्री इज टू फाइव। ठीक है, अब ऐसे ही आगे वाला सवाल देखते हैं। What least number should be added, what least number should be added to each term of the ratio seven is to thirteen to get. ये कह रहे हैं सेवन बाई थर्टीन है कोई, और इसके अंदर कोई एक नंबर ऐड किया जाए, मान लो अपन एक्स ऐड कर दिया तो आपका रेशियो क्या हो जाए टू बाई थ्री। तो इसमें क्या बताया था, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस क्या आ गया थ्री एक्स, और इधर क्या हो गया ट्वेंटी सिक्स प्लस क्या आ गया टू एक्स, एक्स एक्स वालों को एक तरफ ले आओ तो टू एक्स इधर ले आए, थ्री एक्स में से अगर टू एक्स को माइनस कर देते हैं तो कितना आ जाएगा एक्स, और इसमें से ट्वेंटी सिक्स में से ट्वेंटी वन को माइनस कर दो तो एक्स इक्वल टू क्या आ गया फाइव। तो छोटे से छोटा नंबर क्या ऐड किया जाए, फाइव ऐड किया जाएगा तो क्या आ जाएगा ratio two is to three. या आप इसको सीधा ऑप्शन से भी कर सकते थे। ऑप्शन से कैसे कर सकते थे कि आपका क्या रेशियो दे रखा है, सेवन इज टू थर्टीन का रेशियो दे रखा है। सबसे पहला ऑप्शन क्या है वन, तो सात में एक करेंगे आठ, और दूसरा क्या था फोर्टीन, तो ये किस टू इज टू थ्री के रेशियो में आ रहा है क्या नहीं आ रहा, ये आ रहा है फोर इज टू सेवन के रेशियो में, तो ऑप्शन वन आपका नहीं आएगा। थ्री ऐड कर लो, फिर ऑप्शन टू में क्या दे रखा है थ्री, सात और तीन दस, और ये कितना हो जाएगा सोलह, तो ये भी कितना आ जाएगा फाइव और एट का आ जाएगा, ये भी टू इज टू थ्री का नहीं आ रहा, ये भी गलत आपका। फाइव ऐड कर लो, सात और पांच कितना होगा बारह, और तेरह और पांच अठारह, तो ये वापस सिक्स से कट जाएगा टू और ये थ्री, तो टू इज टू थ्री। तो ये आप ऑप्शन से भी कर सकते थे और ये आपका प्रॉपर मेथड है ही, प्रॉपर तरीका है ही।
अब आगे वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये प्रॉफिट लॉस का आ गया आपके question. By selling a watch, कह रहा है एक घड़ी को बारह सौ पिचहत्तर रुपए में बेचने पर जावेद को 15% का नुकसान होता है। कितने में बेचने पर? बारह सौ पिचहत्तर में बेच रहा है तो कितने का हो रहा है? 15% का नुकसान हो रहा है। तो मतलब कितने में बेची होगी उसने? 85% में बेची होगी। प्राइस होती है वो 100% होती है। प्रॉफिट या लॉस क्या होता है उसके ऊपर होता है। प्रॉफिट होता है तो अपना सेलिंग प्राइस उसके अंदर ऐड कर देंगे, जितना प्रॉफिट हो 100% कॉस्ट प्राइस है तो 10% प्रॉफिट हो रहा है तो 100 में 10% ऐड कर दिया। लॉस हो रहा है तो उसमें से माइनस कर देंगे। तो ये क्या कर रहा है, बारह सौ पिचहत्तर में बेची तो उसको 15% का लॉस हो गया, तो 100 में से 15 माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा 85। तो 85 की वैल्यू तो आपको ये दे रखी है। फिर कह रहा है अगर उसको 10% का प्रॉफिट चाहिए होता, 10% का अगर प्रॉफिट चाहिए होता तो 100 की चीज है, प्रॉफिट 10 का आ जाएगा तो कितने की हो जाएगी 110 का। तो ये कह रहा है वन जीरो वन वन जीरो की वैल्यू बताओ, 110% की वैल्यू बताओ, 110 की वैल्यू बताओ। परसेंट से परसेंट कट जाता है अपना। 5 से कितना बार गया 17 बार, 5 से काट दो, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा फाइव फाइव जा सत्रह, एक कम सत्रह, फिर कितना बच गया फिफ्टीन इंटू इलेवन कितना होता है one sixty five, one sixty five के आगे जीरो लगा दो एक, ऑप्शन सी के अंदर आ गया। कितना आ गया 165 के आगे एक जीरो लगा देंगे तो 1650 आ जाएगा। तो एक्चुअल में उसके क्या प्राइस होनी चाहिए थी, अगर उसको 10% प्रॉफिट चाहिए, 10% प्रॉफिट चाहिए तो उसकी सेलिंग प्राइस क्या होगी 1650 होगी। कॉस्ट प्राइस पूछा नहीं तो अपन ने कॉस्ट प्राइस निकाली नहीं। ये आगे वाला क्वेश्चन थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं इसको। अभी तक तो मुश्किल क्वेश्चन तो मैथ में अभी तक एक भी नहीं आया, फिलहाल एक भी क्वेश्चन नहीं आया मुश्किल, जिसको मुश्किल बोल सकते हैं कि बच्चों से ना हो, ऐसा क्वेश्चन तो अभी तक एक भी नहीं आया। अब ये क्या होता है, थोड़ी सी जिनकी लैंग्वेज ऐसे आपको बड़ी लगे, जो लैंग्वेज क्वेश्चन 3-4 लाइन का हो तो उसको आप एक बार स्किप करके लास्ट में कर सकते हो। लास्ट में ये बिल्कुल इजी लगेगा। स्टार्टिंग में अगर इस क्वेश्चन को करने लग जाते हो तो ये क्वेश्चन इजी क्वेश्चन स्टार्टिंग में टफ लगने लग जाता है। तो जैसे ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है अपने को, तो इसको आप लास्ट में कर सकते थे। क्या है क्वेश्चन, सीमा और रवि, सीमा और रवि दो लोग हैं, कौन कौन, सीमा और रवि। इन्होंने 1.5 लाख रुपए इन्वेस्ट किए बिजनेस के अंदर, किस रेशियो में, टू रेशियो थ्री के अंदर। टू रेशियो थ्री में कोई बिजनेस के अंदर इन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया, रेशियो प्रोपोर्शन का है ये, पार्टनरशिप भी उसके साथ आ जाती है, तो रेशियो प्रोपोर्शन में ऐसे क्वेश्चन करवाए थे आपको।
इस रेशियो में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया। फिर क्या कह रहा है, at the end of the year they made a profit of 150%, मतलब 150% का प्रॉफिट मिला उनको, किस पे, ऑफ द इन्वेस्टेड सम। तो सम कितना इन्वेस्ट किया था इन्होंने, सम इन्वेस्ट किया था डेढ़ लाख। कितना इन्वेस्ट किया था, डेढ़ लाख, इस पे 150%, तो डेढ़ लाख का 150% पूछना चाह रहा है आपसे कितना आएगा ये। तो 15 का स्क्वायर क्या होता है, 225, तो दो लाख पच्चीस हजार आ जाएगा। सम किया था, इन्वेस्टमेंट कितना किया था, डेढ़ लाख का, और कह रहा है उसका डेढ़ सौ परसेंट उसको प्रॉफिट मिला है, मतलब कितना प्रॉफिट मिला, दो लाख पच्चीस हजार का। फिर क्या कह रहा है, if the share of profit money is same ratio, मतलब कह रहा है प्रॉफिट का जो शेयर आया है वो क्या है, सेम रेशियो में होगा जिस रेशियो में इन्होंने इन्वेस्ट किया था। तो किस रेशियो में इन्वेस्ट किया था, टू इस टू थ्री के रेशियो में इन्वेस्ट किया था। तो अब ये कह रहा है कि टू इस टू थ्री के रेशियो में ही इसको वापस डिस्ट्रीब्यूट कर दो, किसको, प्रॉफिट को। तो देखो दो और तीन कितना हो गया, पांच, टू प्लस थ्री फाइव। तो ये कह रहा है फाइव की वैल्यू आपकी ये दे दी इसने, फाइव की वैल्यू क्या दे दी, टू ट्वेंटी फाइव, आगे तीन जीरो, दो लाख पच्चीस हजार। तो वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो दो सौ पच्चीस में पांच का भाग दो, कितने बार जाएगा, फोर्टी फाइव, आगे तीन जीरो लग जाएंगे। तो वन की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, फोर्टी फाइव थाउजेंड। अब ये कह रहा है यहाँ पे सीमा का शेयर कितना है, टू, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन्टी थाउजेंड। कितना आ जाएगा, नाइन्टी थाउजेंड। और फोर्टी फाइव को थ्री से कर देंगे तो वो कितना आ जाएगा, वन थर्टी फाइव, आगे तीन जीरो, तो एक लाख पैंतीस हजार। सीमा का शेयर आ गया नब्बे हजार और रवि का शेयर आ गया एक लाख पैंतीस हजार। पूछ रहा किसका है, सीमा का शेयर। सीमा कहाँ है, पहले है, पहले कहाँ है सीमा ये, तो ये वाला शेयर नाइन्टी थाउजेंड आया, ये किसका है, सीमा का है। देखो इसने सही निकाला होगा फिर भी इसने गलत कर दिया, इसने रवि के शेयर पे टिक कर दिया इस बच्चे ने, तो क्या आएगा, नाइन्टी थाउजेंड सीमा का शेयर। ठीक है, आगे वाला देखो क्वेश्चन, ये कह रहा है चार स्टेटमेंट दे रखे हैं, इनमें से बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। इन चार स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये बताना आपको। देखो यहीं पे इनके अंदर ही कैलकुलेट कैलकुलेशन करते जाओ। इक्कीस में से पंद्रह गए कितने बच गए, छह, छह में से छह गया जीरो, तो इधर भी जीरो आना चाहिए। पंद्रह में से छह गए कितने बचे, नौ, इक्कीस में से नौ गए तो जीरो तो आएगा नहीं। इसका मतलब आगे पूरी कैलकुलेशन नहीं करनी है आपको। जब ऑप्शन से सोल्व कर रहे हो तो पूरी क्यों करें, पूरा निकाल के करना ही क्या है, मतलब जीरो नहीं आ रहा तो इसका मतलब ये ऑप्शन तो नहीं होगा। फिर क्या है आपका थर्टी सिक्स डिवाइड बाई सिक्स, तो ये कितना आ जाएगा सिक्स। अब फोर्टीन को सिक्स से गुणा कर दो तो कितना आ जाएगा एट्टी फोर, और एट्टी फोर में से टेन को माइनस करना है कितना आ जाएगा सेवेंटी फोर। तो यहाँ पे तो एट्टी फोर ला रहा है, ये भी गलत, इसको कर लेते हैं। ये ट्वेंटी फाइव है आपका और फोर्टी नाइन में सेवन से डिवाइड किया कितना आ गया सेवन इंटू फाइव है माइनस सिक्स, तो ये पच्चीस और ये क्या आ गया पैंतीस आपका माइनस छह, पच्चीस और पैंतीस कितना हो गया, पच्चीस और पैंतीस हो गया सिक्सटी, सिक्सटी में से सिक्स माइनस करेंगे कितना आ गया फिफ्टी फोर, यहाँ पे भी फिफ्टी फोर आ रहा है, इसका मतलब ये स्टेटमेंट फोर्थ वाला आपका बिल्कुल सही है। फोर्थ वाला जो स्टेटमेंट दे रखा है ये वाला स्टेटमेंट सही है, तो इसको अब चेक करने की जरूरत ही नहीं है। इधर से आए अपन ने ये कर लिया तो इसका मतलब ये तो आ नहीं सकता, तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही है। ऐसे ही ये सिंप्लीफिकेशन का आगे वाला क्वेश्चन दे रखा है, इसमें आपको बताया था सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व करना है, तो सिक्स में टू से डिवाइड किया कितना आ गया थ्री, ब्रैकेट पूरा सोल्व नहीं हुआ, नाइन और टू कितना हो गया इलेवन में से थ्री माइनस किया तो कितना, इस छोटे वाले ब्रैकेट को सोल्व करेंगे तो अपना आ जाएगा आठ, एट आ गया। फिर आगे कह रहा है ऑफ की जगह मल्टीप्लाई हो जाता है, मल्टीप्लाई कर दिया, सेवन थ्री से कितना हो गया ट्वेंटी वन, माइनस में एट है, ट्वेंटी वन में से एट को माइनस करना है। अब देखो ये बीच वाला ये जो लार्ज ब्रैकेट है इसके अंदर का सॉल्यूशन चल रहा है, ट्वेंटी वन में से अगर एट को माइनस करोगे तो ट्वेंटी वन में से एट माइनस करो कितना आएगा, ट्वेंटी वन में से एट माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टीन, थर्टीन और एट कितना होता है ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे कितना आ गया थर्टीन। अब थर्टीन में नाइन ऐड करना है तो थर्टीन में नाइन ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में से आपने एट माइनस कर दिया, ट्वेंटी वन में से एट माइनस कर दिया कितना आ गया थर्टीन। अब देखो यहाँ पे बीच में सिक्स और रह गया, ट्वेंटी वन में से एट माइनस किया कितना आ गया थर्टीन, थर्टीन में सिक्स और ऐड कर दो, थर्टीन में सिक्स ऐड कर देंगे कितना आ गया नाइनटीन, और नाइनटीन और नाइन कितने हो गए twenty eight, nineteen plus nine कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट। सिर्फ कैलकुलेशन थी, ऑप्शन डी में है ट्वेंटी एट, ऑप्शन डी के अंदर है ट्वेंटी एट, सिर्फ कैलकुलेशन थी छोटी सी। आगे वाला कह रहा है मीन, मीन का मतलब मैंने खूब बार क्लास में बताया था कि एवरेज को ही मीन बोलते हैं, मीन को ही एवरेज बोलते हैं। तो इसमें ये पूछना चाह रहा है, मीन वर्ड सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है। मीन का मतलब क्या होता है एवरेज, एवरेज का मतलब क्या होता है मीन। तो ये पूछ रहा है इनका मीन बताना है, बताना नहीं है, बीच में से एक, एक दो तीन चार पांच नंबर है और इनका मीन इसने दे दिया ट्वेंटी टू। ये कह रहा है फाइव नंबर्स का एवरेज ट्वेंटी टू है, तो टोटल कितना हो जाएगा एवरेज इनटू नंबर, टोटल कितने नंबर है तो ट्वेंटी, ट्वेंटी टू इंटू फाइव कितना हो जाएगा वन वन टेन। ये तो आपका सम आ गया, टोटल इनका सम कितना आ गया एक सौ दस। अब इनको ऐड कर लो एक बार, सत्रह और तेरह कितना हो गया तीस, और तीस और बीस कितना हो गया पचास, पचास और तेरह कितना हो गया तिरसठ, सिक्सटी थ्री। तो वन वन टेन में से सिक्सटी थ्री माइनस कर दो, वन वन टेन में से सिक्सटी थ्री माइनस करना है आपको बस।
ऐड तो सही किया, एक बार और कर लेते हैं। सेवनटीन प्लस थर्टीन कितना हो गया, थर्टी, थर्टी और देखो ये फोर का एक वन मैंने इसको दे दिया तो ट्वेंटी बना दिया इसको। नाइनटीन को ट्वेंटी बना देते हैं ना, तो चौदह में से एक इसको दे दिया, ये ट्वेंटी बन गया। थर्टी और ट्वेंटी कितना हो गया, फिफ्टी, फिफ्टी में से फिर यहाँ तेरह बचा तो ये कितना हो गया, सिक्सटी थ्री। तो एक सौ दस में से सिक्सटी थ्री को माइनस करना है, तो सिक्सटी थ्री को अगर हंड्रेड बनाते हैं तो इसमें कितना ऐड करना पड़ेगा आपको, थर्टी सेवन। तो थर्टी सेवन सिक्सटी थ्री को हंड्रेड बना देगा तो ये हंड्रेड बन गया, ऊपर दस हो रहा है तो कितना आ जाएगा, फोर्टी सेवन। तो आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा, फोर्टी सेवन। इनका डिफरेंस कितना आ जाएगा, फोर्टी सेवन। ठीक है, अब आगे वाला देखो ये क्या कह रहा है, Given below are the runs scored by a batsman in four match. ये मैच है वन टू थ्री फोर, इनके अंदर ये स्कोर किया एक बैट्समैन ने। तो ये पूछ रहा है calculate the average run. Average run मतलब चारों मैचों के अंदर उसने एवरेज रन कितने बनाए होंगे कि टोटल इतना आ जाए। तो 98 प्लस सिक्स कितना हो गया आपका, 104। 98 प्लस सिक्स कितना हो गया, 104। और 104 में 35 ऐड करोगे तो 35 में 4 ऐड किया 39, तो 139 आपका टोटल रन आ गए चार मैच के अंदर। चार मैच में टोटल रन 139 है, एवरेज कितना आ जाएगा, इसको 4 से डिवाइड कर दो, फोर फोर जा ट्वेल्व होता है, फिर रिमाइंडर कितना बच गया वन, फिर आगे नाइनटीन, फोर नहीं थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है, सॉरी सॉरी, फोर थ्री जा क्या हो गया ट्वेल्व हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, एक रिमाइंडर बच गया, फिर नाइनटीन, तो नाइनटीन में फोर से डिवाइड करेंगे, नाइनटीन में फोर फोर जा सिक्सटीन, तो कितने टाइम्स चला जाएगा थर्टी फोर, फिर आगे पॉइंट आ जाएगा आपके, तीन रिमाइंडर बच गया, तो पॉइंट लगा दिया तो उसके आगे एक जीरो और आ जाएगा, तो एक जीरो और, फिर फोर से कितनी बार जाएगा ट्वेंटी एट, सेवन टाइम्स, फिर दो बच गया, एक जीरो और लगा दिया तो फाइव। ये सारी कैलकुलेशन हवा में करनी पड़ेगी। तो thirty four point seven five किस में आ रहा है, ऑप्शन डी के अंदर। वैसे पूरा निकालने की जरूरत ही नहीं थी, जब आपका थर्टी फोर आ गया तो थर्टी फोर पॉइंट समथिंग इसमें आ रहा है, तो थर्टी फोर आते ही इसको टिक कर देना था ऑप्शन को। थर्टी फोर आपको दिखा, थर्टी फोर दिखते ही इसको टिक कर देते ऑप्शन डी को। ठीक है, ये देखो what percent of four days is six hours, four days का सिक्स आवर्स कितना परसेंट है, तो मेरे को बताओ एक दिन के अंदर कितने घंटे होते हैं, वन डे में होते हैं आपके ट्वेंटी फोर आवर्स, तो फोर डेज के अंदर कितने हो जाएंगे, फोर डेज में हो जाएंगे ट्वेंटी फोर इंटू फोर, तो कितना आ गया आपका कितना आ गया? 96। तो टोटल आपके कितना आ गया? 96 आवर्स आ गए। फोर डेज के अंदर टोटल कितने आवर्स आ गए? 96 आवर्स आ गए। और ये कह रहा है कि सिक्स आवर है आपका, ये 96 आवर का कितना परसेंट है? बस यही तो पूछना चाह रहा है भाई, यूनिट ऊपर नीचे अपने को सेम करनी पड़ेगी। छह घंटे छियानवे घंटे का कितना परसेंट है ये पूछना चाह रहा है। तो छह घंटे छियानवे घंटे का कितना परसेंट आ गया, हंड्रेड लगा देंगे। छह से कितनी बार चला गया? सोलह बार। तो वन बाई सिक्सटीन का मैंने परसेंट के अंदर आपको याद करवाया था, समझाया था पूरा। तो वन बाई सिक्सटीन क्या होता है? Six is to one by four होता है। वन बाई फिफ्टीन क्या होता है? Six is to two by three. तो वन बाई सिक्सटीन क्या होता है? Six is to one by four. आगे डिवाइड करने की भी जरूरत नहीं है अपने को, डिवाइड करने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि समझ तो लिया ही था क्लास में। अब यहाँ पे एग्जाम में तो सीधा इंप्लीमेंट करना था, ठीक है। आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो <clears throat> ये क्या कह रहा है, मैच लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है अपने को। लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है, मतलब ये एक तरफ ये दे दिया स्टेटमेंट और ये पूछ रहा है कि सही है या नहीं। सबसे पहले लॉन्गेस्ट कॉर्ड, अब लॉन्गेस्ट कॉर्ड का एक क्वेश्चन इसी पेपर में पहले आ गया कि डायमीटर होता है अपना, वो सबसे बड़ी कॉर्ड होती है। सेम क्वेश्चन मतलब अपन ने पहले सोल्व किया, इसी पेपर में आ गया, उसको रिपीट किया। तो लॉन्गेस्ट कॉर्ड क्या आ जाएगी आपकी? डायमीटर। फर्स्ट का क्या आना चाहिए? सेकंड। ए का क्या आना चाहिए? सेकंड। ये इसमें आ रहा है, इसमें सिर्फ एक ही ऑप्शन में, तो आगे वाले देखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट टिक कर देंगे। फर्स्ट स्टेटमेंट देखा, कह रहा है लॉन्गेस्ट कॉर्ड, लॉन्गेस्ट कॉर्ड क्या होती है? डायमीटर होती है। और ये सिर्फ ऑप्शन एक में ही दिख रहा है अपने को कि ए का सेकंड किसमें आएगा, ए का सेकंड इसमें आ रहा है, तो आगे वाले देखने की जरूरत है ही नहीं आपको, सीधा आगे बढ़ जाओ। एग्जाम में यही सब चीजें करनी है। <clears throat> अब ये आगे क्या कह रहा है, three cubes whose each edge is four centimetre. ये कह रहा है तीन क्यूब हैं। क्यूब का मतलब क्या है कि जिसकी लेंथ, विड्थ और हाइट फोर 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 हो तो वो तो क्यूब हो गए। वो कह रहा है थ्री क्यूब्स को ज्वाइन कर देना है, मतलब तीन क्यूब है आपके। मैं इस टाइप का बना रहा हूँ क्यूब, प्रॉपर ऐसा होता नहीं है वैसे, मैं बता रहा हूँ आपको कि तीन क्यूब को ये क्या कर रहा है, जोड़ रहा है। तो देखो एक की साइड चार थी तो इसकी भी चार हो जाएगी, इसकी भी चार, तो क्यूब की, अब ये क्यूब बचा है क्या हो गया, अब ये क्यूब नहीं क्यूबॉइड हो गया। तो क्यूबॉइड की कह रहा है लेंथ आपकी कितनी हो गई, ट्वेल्व हो गई, four plus four plus four, तो क्यूबॉइड की लेंथ ट्वेल्व हो गई। अब क्यूब था पहले फोर सेंटीमीटर का, मतलब उसके हाइट और विड्थ भी फोर थी, तो हाइट और विड्थ में तो कोई चेंज आया ही नहीं है, उतनी ही हाइट है और उतनी ही विड्थ है, उतनी ही हाइट है उतनी ही विड्थ है। देखो क्यूब ऐसे बनता है, तो अब इसके अंदर पता चलेगा, देखो ये साइड भी चार है, ये साइड भी चार है, और ये जो दिख रही है ये साइड भी आपकी चार है। तो लेंथ, विड्थ और हाइट तीनों आपकी चार दे रखी थी। तो अब ये कह रहा है इसमें चार चार के दो क्यूब और जोड़ दिए तो आपकी क्या होगी, ट्वेल्व तो होगी, लेंथ और हाइट और विड्थ सेम है, तो ये क्या हो गया ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन, और ये कितना होता है वन नाइनटी टू, और सेंटीमीटर दे रखा है मीटर दे रखा है, कहाँ गया क्वेश्चन, ये रहा, सेंटीमीटर दे रखा है, तो ये centimetre cube one ninety two centimetre cube. Volume पूछा था क्यूबॉइड का, तो क्यूबॉइड का वॉल्यूम कितना आ गया वन नाइनटी टू सेंटीमीटर क्यूब आ गया। ठीक है, आगे वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, the perimeter of one face of a cuboid is forty centimetre. एक क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड है एक आपका, जैसे इस टाइप का एक क्यूबॉइड है, उसके एक फेस का पेरीमीटर, मान लो ये एक फेस है क्यूबॉइड का, मान सकते हैं एक फेस है, क्यूबॉइड है तो उसका एक फेस मतलब रेक्टेंगल शेप में होगा। क्यूबॉइड का शेप एक फेस क्या होगा, रेक्टेंगुलर होगा, तभी तो क्यूबॉइड है वो, स्क्वायर नहीं है, उसके अलावा हो सकता है कुछ भी। ठीक है, तो चलो मान लिया अपन ने। फिर ये क्या कह रहा है, perimeter of one face of a cuboid is 40 centimetre, मतलब ये चारों साइड्स हैं, तो आपका रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है, two L plus B, two L plus B, ये आपका दे रखा है इसने 40 सेंटीमीटर, तो एल प्लस बी आपका क्या आ जाएगा, 40 बाई टू कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा, तो एल प्लस बी 20 आना चाहिए। आगे देखो क्या करें, if the length and depth, अब देखो लेंथ, विड्थ और हाइट, हाइट को आप डेप्थ भी बोल सकते हो, गहराई भी बोल सकते हो और ऊंचाई भी बोल सकते हो। तो होती क्या है, अब कुआँ खोदेंगे उसमें हाइट थोड़ी होगी, गहराई तो होगी, तो वो भी क्या है आपकी हाइट ही मानी जाएगी, गहराई को क्या है हाइट ही लेते हैं कि कितना गहरा है गहराई। तो डेप्थ इसने कितनी दे दी 8, ये आप विड्थ नहीं लेनी है, विड्थ नहीं है 8, ये डेप्थ है 8। कह रहा है लेंथ तो उसकी दे दी इसने कितनी 13, तो लेंथ तो 13 है और ब्रेथ यहां से निकल जाएगी, तो ब्रेथ कितनी आ गई 7, लेंथ आ गई, ब्रेथ आ गई और हाइट अपने को दे ही रखी है, डेप्थ दे ही रखी है 8 सेंटीमीटर की। तो पूछ रहा है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम कितनी आ जाएगी 13 into seven into eight, L B H, length width और हाइट तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड आ जाएगा। एट सेवन जा कितना आ गया fifty six into thirteen, seven twenty eight, क्या आ गया seven twenty eight centimetre cube, option C. इसमें बच्चों ने गलती, इसने क्या किया है, हाँ इसने सही किया। देखो बच्चों ने गलती क्या की होगी, 8 को विड्थ ले लिया होगा तब तो गड़बड़ हो गई, और 8 को अगर हाइट ही रखा होगा, डेप्थ ही रखा होगा तब सही होगा। बस इसमें घुमाने के लिए इन्होंने सिर्फ ये दिया है और कुछ भी नहीं था इस क्वेश्चन के अंदर। आगे वाले में क्या कह रहे हैं, composite number, 4 consecutive composite number, 4 लगातार कंपोजिट नंबर बताने हैं।
कंपोजिट नंबर क्या होते हैं? ऐसा नंबर, प्राइम नंबर क्या होता है? पहले तो आप बताओ प्राइम नंबर क्या होता है। प्राइम नंबर ऐसा नंबर जिसका फैक्टर, जिसके गुणनखंड सिर्फ वन और वो नंबर खुद होता है। जैसे टू ले लेते हैं, टू छोड़ो फाइव ले लेते हैं, तो फाइव के फैक्टर मतलब इसमें किस किस का भाग जाएगा, या तो एक का जाएगा या पांच का जाएगा। तो सबसे छोटा प्राइम नंबर तो टू होता है। कंपोजिट नंबर क्या होगा? जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो, मतलब खुद और वो नंबर तो होगा ही, उसके अलावा कोई तीसरा फैक्टर आ गया, वो आपके हो गया कंपोजिट नंबर। मतलब प्राइम नंबर के अलावा जो नंबर होते हैं वो सारे नंबर क्या होते हैं? कंपोजिट नंबर होते हैं, जिसके दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं। तीन या तीन से ज्यादा या फिर दो से ज्यादा बोल सकते हो। या तो डेफिनेशन हो जाएगी तीन, क्यों दो से ज्यादा हो गई, या तीन से ज्यादा, या मोर देन थ्री बोल सकते हो, या दो से ज्यादा बोल सकते हो आप। एक ही बात है इन सब स्टेटमेंट की। तो कंपोजिट नंबर आपको बताने हैं जिनके फैक्टर दो से ज्यादा हो रहे हो। अब देखो यहाँ पे 23 आपका प्राइम नंबर है, कंपोजिट नंबर नहीं है, तो ये वाला स्टेटमेंट गलत। 61 आपका प्राइम नंबर है, तो बाकियों को देखने की जरूरत नहीं है। 57, 56, 57, 58, 57 तो प्राइम नंबर नहीं है, 19 से डिवाइड होता है, लेकिन 59 आपका प्राइम नंबर है, इसका मतलब ये भी नहीं होगा, कंपोजिट नंबर है ही नहीं, इसमें एक एक सब में प्राइम नंबर आ गया। ये वाला क्या है, 90, 91, 92, 93, 91 में भी 13 से डिवाइड हो रहा है, ये किससे हो रहा है, 3 से हो रहा है, तो इसमें कोई भी आपका प्राइम नंबर नहीं है, सारे इसमें 13 से डिवाइड हो रहा है और ये 3 से डिवाइड हो रहा है, तो सारे आपके कंपोजिट नंबर है। इन सारे नंबर्स का फैक्टर आपके दो से ज्यादा आएंगे, तो दो से ज्यादा सिर्फ ऑप्शन डी में आ रहे हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका। फिर ये क्या आगे वाले में क्या पूछ रहा है, the pair of twin prime number, pair of twin prime number between 70 and 100। Twin prime number का मैंने क्या बताया था आपको, क्या डेफिनेशन होती है ट्विन प्राइम नंबर की। ऐसे दो प्राइम नंबर जिनका डिफरेंस दो हो, प्राइम नंबर्स का डिफरेंस दो हो, वो क्या होता है, ट्विन प्राइम नंबर। जैसे तीन और पांच, पांच और सात, ग्यारह और तेरह, जिनका डिफरेंस टू आए वो क्या होते हैं, ट्विन प्राइम नंबर्स होते हैं आपके। अब इनमें देखना है डिफरेंस टू किस किस में आ रहा है, और सेवेंटी से हंड्रेड के बीच में होना चाहिए। तो ये सेवेंटी वन आपका प्राइम नंबर है, सेवेंटी थ्री भी आपका प्राइम नंबर है, डिफरेंस क्या आ रहा है इनका, टू आ रहा है, तो इसका मतलब ऑप्शन तो ये सही है अपना, बिल्कुल सही आ रहा है। आगे वालों में देख लो सेवेंटी नाइन पर बीच में एट्टी वन भी प्राइम नंबर आ जाता है, तो ये आपके ट्विन प्राइम नंबर नहीं है, इनका डिफरेंस टू नहीं है, डिफरेंस टू और किसी में नहीं आ रहा, तो ऑप्शन ए, ए देखते ए हो गया तो आगे वालों को देखना ही नहीं है। ठीक है, आगे वाले क्वेश्चन देखते हैं। ट्विन प्राइम नंबर वाला हो गया था। अब इसमें क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन में कह रहा है name the triangle shown below based on both sides and angles. इसने ट्रायंगल बना दिया, उसका एंगल दिखा दिया और साइड्स बता दी। देखो इसमें एक डैश, इसमें दो, इसमें तीन, मतलब इस ट्रायंगल की तीनों साइड्स बराबर नहीं है। और यहाँ पे एक एंगल 90 डिग्री का दे दिया, मतलब एक एंगल आपका 90 डिग्री का है और तीनों साइड्स आपके बराबर नहीं है। तो ये राइट एंगल ट्रायंगल तो है ये। तो देखते हैं आइसोसेल्स एंड एक्यूट एंगल नहीं है, राइट एंगल तो है ये, पर ऑब्ट्यूज है क्या? ऑब्ट्यूज भी नहीं है। राइट एंगल ऑब्ट्यूज क्या होता है? 90 से बड़ा और 180 से छोटा, 90 से 180 के बीच का एंगल, तो 90 से 180 के बीच का एंगल तो आ ही नहीं सकता इसमें। एक एंगल 90 का आ गया तो ये दोनों क्या होंगे? छोटे होंगे, तो ये भी आपका नहीं हो सकता। फिर स्केलिन, स्केलिन ट्रायंगल क्या होता है? जिसकी तीनों साइड्स अनइक्वल हो, तो इसकी तीनों साइड्स अनइक्वल है और एक एंगल राइट एंगल भी है, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल भी हो सकता है। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल मैच कर रहा है, इक्विलेटरल तो है ही नहीं, तो ऑप्शन डी भी नहीं होगा। डेफिनेशन ये याद करवाई थी वैसे तो किया ही होगा बच्चों ने सबने। आगे वाला देखते हैं। Given below are two statement, one is labelled as assertion A and other is labelled as reason. एक तो आपका असर्शन है, दूसरा क्या है, एक तो स्टेटमेंट है, दूसरा उसका रीजन दे रखा है कि ये स्टेटमेंट बोल रहा है और दूसरा क्या है, उसका रीजन है। देखते हैं स्टेटमेंट क्या है, रीजन है, सही दे रखे हैं स्टेटमेंट या नहीं दे रखा है, ये पूछ रहा है। Right angle triangle is not a regular polygon, regular polygon, right angle triangle regular polygon नहीं है, बिल्कुल सही कह रहा है। Right angle triangle regular polygon नहीं है, रेगुलर पॉलीगन नहीं है राइट एंगल ट्रायंगल, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि रेगुलर पॉलीगन क्या होता है, जिसकी साइड्स भी बराबर हो और एंगल्स भी सारे बराबर हो, वही पॉलीगन आपका रेगुलर पॉलीगन होता है। रीजन क्या दे रखा है, all the sides and angles of a regular polygon are equal, तो all the sides, all the sides and angles of a regular polygon are equal, तो ये तो दोनों चीजें सही दे रखी हैं इसने, दोनों चीजें सही दे रखी हैं, ए भी सही है और आर भी सही है। Both A and R true, R is the correct explanation of A, both A and R true but R is not the correct explanation of A. नहीं, ये आपका बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है आपका, ठीक है। <clears throat> 60 वाले में आ जाओ, ये कह रहा है find the value of 54 divided by 54 को क्या करना है, डिवाइड करना है, तो डिवाइड करना है किससे, पॉइंट जीरो जीरो नाइन से, तो 54 को जीरो जीरो नाइन से डिवाइड करेंगे, पॉइंट हटाएँगे तो ऊपर कितने जीरो चले जाएँगे, तीन जीरो ऊपर चले जाएँगे, तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, और ये कितना आ गया सिक्स थाउजेंड, तो ऑप्शन सी सिक्स थाउजेंड आपका बिल्कुल सही है, ठीक है।
आगे वाला क्वेश्चन देखो क्या है। ए बैट्समैन स्कोर्ड 190 रन्स, एक बैट्समैन ने 190 रन स्कोर किए, which included 10 boundaries and 6 sixes. मतलब 10 तो बाउंड्रीज, मतलब 40 रन तो उसने चौके लगा के बनाए और छह छक्के लगाए, मतलब कितने रन बना लिए, 36 रन छक्कों से बना लिए उसने। तो ये कह रहा है what percent of his total score he make by running, दौड़ के उसने कितने लिए, मतलब 76 रन तो इसने बाउंड्रीज और सिक्स से बना लिए, 196 आपके टोटल थे, तो 196 में से अगर 76 माइनस कर देंगे तो 76 और 40 90 होता है, तो 114 रन इसने क्या किए, दौड़ के लगाए। तो ये पूछ रहा है 114 रन 190 रन का कितना परसेंट है, एक जीरो से एक जीरो, उन्नीस छह एक सौ चौदह, तो कितना आ गया आपका 60%, कितना आ गया 60%। ठीक है, आगे वाला देखो, अभी तक तो आपका बिल्कुल ठीक ही चल रहा है, मतलब एक आधा क्वेश्चन थोड़ा बहुत कैलकुलेटिव है, थोड़ा सा घुमा के, बाकी तो बिल्कुल ईजी है, करवाए हुए सारे हैं। फिर भी कई बच्चे, कई बार क्या है बच्चों को समझ में नहीं आता, एग्जाम में प्रेशर भी रहता है, तो थोड़े से जो घूम के क्वेश्चन होते हैं इनको अगर आप लास्ट में लोगे तो सारे हो जाएंगे। Riya is doing a paper cutting activity, paper cutting activity कर रही है। She cuts four identical square corners काट दिए उसने रेक्टेंगुलर सीट के। Find the area and perimeter of remaining sheet, area और पेरीमीटर बताना है रिमेनिंग सीट का। अब देखो एरिया सबका अलग है, नहीं एरिया भी यहाँ सेम है, एरिया और पेरीमीटर दोनों निकालने पड़ेंगे अपने को। तो एरिया कैसे निकलेगा, एरिया तो देखो पहले पूरे रेक्टेंगल का एरिया निकाल लेते हैं। पूरे रेक्टेंगल का एरिया कितना आ जाएगा, 24 इंटू ट्वेंटी, तो ये कितना आ गया 480। और माइनस क्या कर देंगे, ये चार कॉर्नर्स वाले स्क्वायर है इनको माइनस कर देंगे। स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर, साइड क्या देर के, ये देखो फोर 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 आ जाएगा। तो एक स्क्वायर का एरिया 16 है तो चार स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा 64। तो 480 में से अगर 64 को माइनस कर देंगे तो ये कितना आ गया आपका 416। तो एरिया तो आ गया 416, एरिया एक में है 416, तो आगे पेरीमीटर निकालने की ही जरूरत नहीं है। एरिया 416 आ गया तो ऑप्शन ए आपका, एरिया देखते ही ए पे टिक कर दो, बी पे जाने की ही जरूरत नहीं थी। आगे वाला question, find the area of a unshaded region in the given figure. Unshaded region मतलब ये तो देखो इतना सा एरिया तो इसने शेडेड कर दिया, इसके अलावा जो बचा है वो अनशेडेड। तो पहले तो क्या है, ये एक रेक्टेंगल दे रखा है, इस पूरे रेक्टेंगल का एरिया निकाल लेते हैं। 7.2 इंटू फोर तो कितना आ जाएगा, 28.4 तो आ गया पूरे रेक्टेंगल का एरिया, कितना आ गया 28.8 आ गया। अब ये कह रहा है इसमें से अगर ये शेडेड वाला माइनस कर देते हैं, शेडेड वाला माइनस पहले, अब देखो ये वाला भी क्या हो गया, एक रेक्टेंगल बन गया, ये एक रेक्टेंगल बन गया, इसका एरिया निकाल लेते हैं, इसका एरिया कितना आ जाएगा, लेंथ दो है और ये हाइट लेंथ इंटू विड्थ होगा, ये 2.5 है, ये 2 है, तो ये कितना आ जाएगा 5। तो अंदर ये रेक्टेंगल है, इसका एरिया आ गया 5। अब इसमें से अगर ये वाला एरिया हटा देते हैं, इसकी देखो क्या दे रखी है इसने डायमेंशन, ये वाली लेंथ है आपकी 1.5 दे रखी है और ये क्या दे रखी है 0.5, तो 1.5 को 0.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया 0.75। तो 5 में से अगर 0.75 को माइनस कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा 4.25। तो अगर ये 4.25 है, शेडेड रीजन कितना है 4.25, तो ये 2.80 में से 4.25 माइनस करो, 4 पॉइंट कितना 25 था, 25 माइनस करना है, तो 28 में से 4 माइनस किया कितना आ गया 24, ऑप्शन एक। तो 80 में से 25 माइनस करेंगे कितना आ जाएगा 55, ऑप्शन सी आपका क्या हो गया बिल्कुल सही हो गया। ठीक है, आगे वाला देखो, a farmer borrowed a sum of rupees ten thousand from a bank, पाँच परसेंट रेट से, सिंपल इंटरेस्ट से पूछ रहे तीन साल के लिए। A farmer borrowed ten thousand rupees from a bank, एक बैंक से दस हजार रुपए एक फार्मर ने बोरो किए। हाउ मच इंटरेस्ट पूछ रहा है, देखो इंटरेस्ट होता क्या बताया था मैंने, रेट इंटू टाइम आपका इंटरेस्ट होता है, तो कितना हो गया रेट इंटू टाइम, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन परसेंट, तो टेन थाउजेंड का फिफ्टीन परसेंट इंटरेस्ट क्या होता है, प्रिंसिपल का rate into time, rate into time कितना आ गया फिफ्टीन परसेंट, तो ये अपॉन में हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो, पंद्रह सौ रुपये क्या आ गया अपना इंटरेस्ट। ये गलत कर दिया इस बच्चे ने, पंद्रह सौ रुपये इंटरेस्ट। पूछ रहा क्या है, इंटरेस्ट पूछ रहा है ना, how much interest will be, will he pay bank, तो इंटरेस्ट तो पंद्रह सौ रुपये का ही पे करेगा बैंक को, ग्यारह सौ, ग्यारह हजार पचास रुपये तो टोटल अमाउंट पे करेगा, इंटरेस्ट कितना करेगा पंद्रह सौ पे करेगा, ये इसने गलत कर दिया। आगे वाला क्वेश्चन देखो, Rizul took fifty thousand from a person for three years के लिए लिया at the rate of eight percent per annum, तो टोटल कितना ट्वेंटी फोर परसेंट अपना इंटरेस्ट हो गया। Find the amount paid by Rizul to the person after three year, तीन साल के बाद में कितना देगा। तो देखो मैंने आपको बताया था ये आपका फिफ्टी थाउजेंड है ही, फिफ्टी थाउजेंड है। चौबीस परसेंट इंटरेस्ट आ गया, मतलब हंड्रेड परसेंट तो आपका प्रिंसिपल है ही, चौबीस परसेंट इंटरेस्ट मतलब अमाउंट कितना हो जाएगा, एक सौ चौबीस परसेंट। तो ये पूछ रहा है इसको कितना पे करेगा, one twenty four percent, percent को हटा देंगे, नीचे हंड्रेड आ गया। अब देखो इसको मल्टीप्लाई कर लो, कितना आ गया, पांच बार दो जीरो से दो जीरो, पांच चौक बीस, हासिल दो, दस और दो बारह, हासिल एक, पांच और एक छः, सिक्सटी टू थाउजेंड। कितना पे करेगा, सिक्सटी टू थाउजेंड। तो ऑप्शन बी कितना आ गया, सिक्सटी टू थाउजेंड आपका, ठीक है। द सप्लीमेंट, वापस देखो कॉम्प्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री एंगल आ गया, सप्लीमेंट ऑफ कॉम्प्लीमेंट। अच्छा देखो थोड़ा सा इसने और आगे दे दिया, सप्लीमेंट बताना है आपको किसका, complement of two third of right angle. Right angle क्या होता है, नाइंटी डिग्री, इसका टू थर्ड कितना आ जाएगा, सिक्सटी। तो नाइंटी का टू थर्ड कितना आ गया, सिक्सटी। सिक्सटी का कह रहा है कॉम्प्लीमेंट, तो complement of two third of right angle, इसका कॉम्प्लीमेंट कितना आ जाएगा, थर्टी। कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, दो एंगल्स का सम नाइंटी डिग्री आना चाहिए, तो सिक्सटी का कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, थर्टी। सिक्सटी का कॉम्प्लीमेंट आपका आ गया थर्टी। अब ये कह रहा है सप्लीमेंट, तो थर्टी का सप्लीमेंट पूछ रहा है। सप्लीमेंट क्या होता है, दो एंगल्स का सम कितना हो आपका, दो एंगल्स का सम अगर वन फिफ्टी डिग्री हो, दो एंगल्स का सम आपका वन एट्टी डिग्री हो, तो वो क्या होता है, सप्लीमेंट। दो एंगल्स का सम कितना हो, वन एट्टी डिग्री होता है, तो वो क्या होते हैं, सप्लीमेंट एंगल होते हैं। एंगल क्या होते हैं, वो सप्लीमेंट्री एंगल होते हैं आपके, सप्लीमेंट्री एंगल होते हैं। जिन दो एंगल्स का सम वन एट्टी डिग्री होता है वो सप्लीमेंट्री। तो ये कह रहा है थर्टी का सप्लीमेंट्री एंगल क्या आएगा, थर्टी का सप्लीमेंट्री एंगल क्या आ जाएगा, वन फिफ्टी। थर्टी में वन फिफ्टी ऐड कर देंगे तो आपके क्या आ जाएगा, one eighty, one fifty. In the given figure measure the x, x निकालना है इसमें। अब देखो ये आपका क्या स्ट्रेट लाइन दिख रही है, स्ट्रेट लाइन क्या होती है, वन एट्टी डिग्री, मतलब ये तीनों एंगल्स का सम आपका वन एट्टी डिग्री है। तो इनमें से दो एंगल्स तो दे रखे हैं, क्या दे रखे हैं, फिफ्टी सिक्स और फोर्टी सेवन, दोनों को ऐड कर लो, वन जीरो थ्री। अब इसमें कितना ऐड करें, कितना ऐड करें कि वन एट्टी हो जाए, तो वन जीरो थ्री में अगर सेवेंटी सेवन ऐड कर देंगे तो वन एट्टी हो जाएगा, तो सेवेंटी सेवन ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका, वन एट्टी डिग्री हो जाएगा, ठीक है। आगे वाला क्वेश्चन देखो, the product of place value and face value of six. देखो सिक्स का ये है आपका Seven eight six zero four four three, तो ये सिक्स है। सिक्स का प्लेस वैल्यू क्या होगा? प्लेस वैल्यू मतलब सिक्स के आगे जितने डिजिट होंगे उतने जीरो लगा दो, एक दो तीन और चार। ये सिक्स का क्या हो गया? प्लेस वैल्यू हो गया। और फेस वैल्यू मतलब जो दिखने में कैसी है, दिखने में कैसी है, सिक्स। तो ये क्या कह रहा था? प्रोडक्ट। ये आपकी प्लेस वैल्यू आ गई और फेस वैल्यू क्या आ जाएगी? सिक्स। इन दोनों का प्रोडक्ट पूछ रहा है तो सिक्स आगे चार जीरो इंटू सिक्स कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा? थर्टी सिक्स के आगे चार जीरो। क्या आंसर आ जाएगा? थर्टी सिक्स के आगे चार जीरो। ये तो जीरो ज्यादा है, ये भी जीरो, ये तो है ही नहीं, ये भी जीरो ज्यादा है, ऑप्शन चारों ही नहीं। अब देखो, मैंने आपको क्लास में हजारों बार ये बात बोली है कि पेपर में एक क्वेश्चन जो इजी, अब ये इजी क्वेश्चन है, ऐसे आपके सैकड़ों क्वेश्चन करवाए आपको क्लास के अंदर, एक इजी क्वेश्चन पेपर में गलत डाल देते हैं जानबूझ के। अब यहाँ पे अपने को दिख रहा है कि इतना आना चाहिए, गलत अपन ने कुछ किया नहीं है। अब बच्चा पेपर में क्या करेगा, इसको एक बार करेगा, दो बार करेगा कि मेरा आ कैसे नहीं रहा, तीन बार करेगा और इसमें पांच दस मिनट खराब कर देगा। और ये क्वेश्चन आपका क्या हो, अब आपको ये मिलेगा बोनस मार्क। ये क्वेश्चन क्या है आपका, जानबूझ के गलत देते हैं, एक आधा क्वेश्चन जानबूझ के पेपर सेट करने वाले जानबूझ के गलत देते हैं। तो ये क्वेश्चन क्या है आपका गलत, इसका मतलब आपको बोनस मार्क। इसमें जिसने एक बार में कर दिया वो तो ठीक है, और जो एक बार में नहीं कर पाया उसमें दस मिनट खराब करी, उसका पेपर पक्का छूटा होगा कुछ ना कुछ। ठीक है, आगे वाला देखो, find the smallest five digit number using three different digits. Smallest five digit number, three different digit, एक दो तीन, दो डिजिट तो आ गए अपने, और नंबर कितने हो गए चार, एक दो तीन चार, लास्ट में टू लगा देंगे तो ये तीन अलग अलग डिजिट से स्मॉलेस्ट नंबर फाइव डिजिट का यही बनेगा। क्या बनेगा? ऑप्शन चार, ऑप्शन चार। आगे वाला देखो, if a number is divisible by eight and three both, कोई नंबर है जो आठ और तीन दोनों से डिवाइड होता है तो number will always be divisible by, तो वो नंबर किस किस से डिविजिबल होगा? कोई नंबर है जो आठ और तीन से डिवाइड होगा, तो देखो ऐसा कौन सा नंबर है जो एट और तीन दोनों से डिवाइड हो जाएगा, तो एट और तीन से डिवाइड होने वाला क्या होगा? इन दोनों का एलसीएम निकाल लो भाई, छोटे से छोटा नंबर ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर इन दोनों से डिवाइड होगा, ट्वेंटी फोर इन दोनों से डिवाइड होगा, ट्वेंटी फोर से छोटा कोई भी नंबर नहीं है जो एट और थ्री से डिवाइड हो जाए। तो अब ट्वेंटी फोर के जितने भी फैक्टर्स हैं, ट्वेंटी फोर के फैक्टर्स क्या क्या आ जाएंगे? One two three four six eight twelve, ये आपके फैक्टर आ गए। तो ये सारे फैक्टर देखो, हाँ ये रहा फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के जितने भी फैक्टर्स हैं उन सबसे ये नंबर डिवाइड होगा। वो नंबर किन से डिवाइड होगा? ट्वेंटी फोर के जितने भी फैक्टर आएंगे उन सबसे डिवाइड हो जाएगा। ट्वेंटी फोर के जितने भी फैक्टर, तो ऑप्शन सी में अपना यही दे रखा है ट्वेंटी फोर के फैक्टर, तो ट्वेंटी फोर के फैक्टर जो जो आएंगे उनसे ये नंबर डिवाइड हो जाएगा। <clears throat> आगे वाला देखो, Product of two number with LCM, product of two numbers with LCM of 112, दो नंबर्स है उनका एलसीएम क्या दे रखा है 112, और प्रोडक्ट क्या दे रखा है उनका 4032, तो एचसीएफ पूछ रहा है। तो आपको ये प्रॉपर्टी क्लास के अंदर हजारों बार याद करवाई गई है कि टू नंबर्स का प्रोडक्ट, वन और टू, दो नंबर्स का प्रोडक्ट किसके बराबर होगा, इन दोनों नंबर के एलसीएम और इन दोनों नंबर के एचसीएफ के प्रोडक्ट के बराबर होता है। ये आपकी एलसीएम एचसीएफ की प्रॉपर्टी आ गई। अब इसमें क्या कह रहा है, एलसीएम अपने को दे रखा है 112 और इन दोनों नंबर का प्रोडक्ट इन्होंने एक साथ में करके दे दिया, आपको करना ही नहीं पड़ा, तो 4032। तो पूछ रहा है क्या एचसीएफ, तो बस करना क्या था आपको, 4032 में 112 से डिवाइड करना था, 112 से डिवाइड करना था। तो अब 112 से डिवाइड कर लो इसको। देखो 11 का टेबल बोलो, 11 थ्री जा मतलब कम से कम 30 टाइम्स तो होगा ही होगा, 11 थ्री जा 33 मतलब 30 से ऊपर ही बार डिवाइड जाएगा। तो ऑप्शन में देख लो 30 से ऊपर सिर्फ एक ऑप्शन है 36, एग्जैक्ट डिवाइड नहीं करोगे तो भी चल जाएगा, ऑप्शन देखो उसके बाद, फालतू का टाइम वेस्ट नहीं करना होता एग्जाम में। अब यहाँ पे क्या इसको डिवाइड करोगे तो कम से कम 30-40 सेकंड तो लग ही जाएंगी, क्यों लगाए जब अपना 2 सेकंड में पता चल गया है कि क्या आएगा आंसर 36। ठीक है, ये लो क्वेश्चन नंबर 72, पेपर आपका होने वाला है पूरा भी मैथ का। इसमें देखो क्या कह रहा है, cost of a dozen headphones, एक डजन हेडफोन्स की कॉस्ट कितनी दे रखी है, अठहत्तर हजार पांच सौ चौसठ दे रखी है, एक डजन मतलब 12 की कॉस्ट दे रखी है। तो ये पूछ रहा है Samar wants to buy 5 headphones, 5 headphones खरीदना चाहता है, तो 5 हेडफोन की कीमत पूछ रहा है कितनी आएगी, 12 की कीमत ये तो 5 की कीमत कितनी आएगी, बस ये पूछ रहा है। तो इसको 12 से डिवाइड कर दो, 12 6 72, फिर कितना बच गया 6, 12 चौक 60, 5 बच गया, 12 पंचो 60, 12 फाइव जा 60, फिर कितना बच गया 5 बच गया, 5 फिर 12 फोर जा 48, फिर कितना आ गया 8, और 12 संतु 84, तो 6 5 4 7 को 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थ्री कैरी चला गया, ट्वेंटी थ्री आ जाएगा, टू कैरी चला गया, सेवन, बत्तीस हजार सात सौ पैंतीस, बत्तीस हजार सात सौ पैंतीस किस में आ रहा है, ऑप्शन 2 के अंदर। सिर्फ कैलकुलेशन थी इसके अंदर छोटी सी और कुछ नहीं था। आगे वाले में क्या कह रहे हैं, Trisha is arranging four fruit, Trisha is arranging fruit juice for 40 classmates, 40 classmates के लिए जूस अरेंज कर रही है त्रिशा। एक को कितना दे रही है, ढाई सौ एम एल, एक को दे रही है ढाई सौ एम एल, तो 40 को कितना देगी, ढाई सौ एम एल, तो ढाई सौ एम एल क्या होएगा, पॉइंट टू फिफ्टी लीटर मान सकते हैं, ढाई सौ एम एल। एक लीटर में कितने आ जाएंगे, चार बार ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, चार बार मिलाएंगे तब अपना क्या हो जाएगा, एक लीटर हो जाएगा। तो पॉइंट ढाई, पॉइंट टू फिफ्टी कर लो यहीं पे सीधा। अब इसको मल्टीप्लाई कर लो, तीन पॉइंट के तीन डिजिट के बाद जीरो लग जाएगा, तो ये क्या आ गया, टेन लीटर्स आ गया। कितना आ गया, टेन लीटर्स जूस टोटल चाहिए। अब ये क्या कह रही है, what is the minimum number of tetra packs, जो पैक्स आते हैं ना जूस के, tetra packs she required for serving, मतलब कह रहा है कितने टेट्रा पैक्स चाहिए। अगर एक टेट्रा पैक के अंदर 2.5 लीटर जूस आता है, टोटल जूस कितना चाहिए, 10 लीटर चाहिए, तो 10 लीटर टोटल जूस चाहिए। एक वो टेट्रा पैक के अंदर आता है 2.5 लीटर, तो टोटल कितने टेट्रा पैक चाहिए, 10 बाई टू पॉइंट फाइव कितना आ जाएगा, 4। तो टोटल उसको कितने टेट्रा पैक चाहिएंगे, 4 टेट्रा पैक चाहिएंगे, 4 डब्बे चाहिएंगे जूस के। ठीक है, कंप्यूट द रेसिप्रोकल बताना है इसका, तो रेसिप्रोकल के लिए पहले इसको सोल्व कर लेते हैं। फिफ्टीन थ्री जा, तो ये क्या आ गया, 6। रेसिप्रोकल पूछ रहे हो, रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा इसका, वन बाई सिक्स, उल्टा क्या हो जाएगा इसका, one by six, reciprocal one by six आ गया। लास्ट वाला क्वेश्चन देख लेते हैं अपना, 75। उस Radhika bought eight is to one by four K G of fruits, she used two is to five by six K G of fruit in pudding and kept the rest fruit salad. मतलब कह रही है टोटल उसके पास कितने फ्रूट उसने बाई किए, eight is to one by four का मतलब कितना हो गया, thirty three by four K G fruit उसने बाई किए, और लेफ्ट कितना बचा सलाद के लिए पूछ रही है, तो इसने इतने की क्या कर ली, पुडिंग कर ली सेवनटीन बाई सिक्स के जी की, तो बचा वो सलाद के लिए बचा, तो थर्टी थ्री बाई फोर में से सेवनटीन बाई सिक्स को माइनस करना है, यही तो फ्रूट बचेगा, तो एलसीएम कितना आ जाएगा, ट्वेल्व, फोर थ्री जा, ये कितना आ गया नाइन्टी नाइन, सिक्स से टू टाइम्स और सेवन, थर्टी फोर आ जाएगा, तो नाइन में से फोर गया कितना फाइव, और नाइन में से थ्री गया six, sixty five upon twelve, बारह पंजो साठ, five is to five by twelve K G, five is to five by twelve K G, option four. अच्छा ट्वेल्व ऑप्शन टू है, देखो वो ट्वेंटी फोर था, five is to five by twelve K G दे रखा है। तो ये मैथ के पूरे के पूरे फिफ्टी के फिफ्टी क्वेश्चन सोल्व कर दिए हैं। अभी करते हैं रीजनिंग के, रीजनिंग के कंटिन्यू ही रखेंगे अभी।
देखो रीजनिंग है, अब रीजनिंग का भी मैं ही सॉल्यूशन बताऊंगा। रीजनिंग का फटाफट आपको डायरेक्ट क्या है आंसर ही बता दे, बता दूंगा। कोई क्वेश्चन लगेगा कि सॉल्यूशन करना है तो वो तो सोल्व कर देंगे, बाकी डायरेक्ट रीजनिंग के आपको आंसर ही बता देते हैं ताकि पेपर क्या हो जाए, फटाफट सोल्व हो जाए, वरना तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। जनरल नॉलेज आपका हो ही गया। रीजनिंग में देखो <clears throat> इसका क्या आएगा, बी, बी का मतलब दो, दो की वैल्यू चार दे रखी है तो जी सात होता है, सात की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर्टी नाइन। एक मिनट एक मिनट, चलो ऐसे ही बता देता हूँ। देखो मैं आपको, मैं बोलता जाता हूँ, आप नोट कर लो। तो इसमें क्या आ जाएगा, बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर्टी नाइन। इसमें क्या कह रहा है, find the odd one out, odd, ये देखो इसका क्या आ जाएगा, फोर्टी नाइन। इसमें क्या कह रहा है, find the odd one out, odd one out बताना है अपने को क्या होगा। तो अर्थ, एग और बास्केटबॉल, इनका शेप सबका स्पेरिकल टाइप का होता है, और इसमें बचा आपके क्या, ऑरेंज। तो ऑरेंज क्या होता है, ऑरेंज गोल भी हो सकता है, मतलब फिक्स तो होता नहीं है, वैसे राउंड शेप का ही होता है। और ये क्या है, तीनों थोड़े राउंड नहीं होते, बास्केटबॉल भी प्रॉपर राउंड नहीं होता एकदम आपका, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, ऑरेंज। अर्थ और एग इसमें से तो आ नहीं सकता। अर्थ का वैसे ही अपन बोलते हैं कि अर्थ का शेप कैसा होता है, अंडाकार होता है, तो अंडे का शेप कैसा होगा, अर्थ जैसा होगा, ये तो कहना चाह रहा है। तो इन दोनों में से तो हो नहीं सकता, बचा क्या, बास्केटबॉल और ऑरेंज। तो इनमें से आपके क्या ऑरेंज रहेगा, क्योंकि बास्केटबॉल तो प्रॉपर एकदम, देखो प्रॉपर शेप किसका नहीं होता, ऑरेंज का कोई प्रॉपर शेप नहीं होता। बाकी इन सब का तो क्या है, प्रॉपर शेप का अपने को पता है कि प्रॉपर शेप क्या होता है, ऑरेंज का प्रॉपर शेप पता नहीं होता। तो ओड वन आउट है, तो ओड वन आउट अपना क्या आ गया, ऑरेंज आ गया। आगे वाले में देखो find the odd one out, इसमें भी ओड वन आउट बताना है, तो ये क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, बाकी आपके परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। आगे वाले में odd one out, book, pencil, eraser, computer, ये सारे तो अपने क्या है कि लिखने और पढ़ने के काम में आते हैं। कंप्यूटर क्या अलग ही चीज है, कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, ये सारे क्या है फिजिकल आइटम है।
आगे वाले में क्या कह रहा है, इसमें भी ऑड वन आउट पूछ रहा है। बाहर जो फिगर है उसके कितनी साइड्स हैं, पाँच, और अंदर जो फिगर बने हुए हैं उनके कितनी कितनी साइड्स हैं। बाहर जो फिगर है इसकी साइड चार है और इसमें एक ऐड हो गया, तो अंदर वाले फिगर की साइड कितनी है, पाँच। इसके अंदर तो ये कंडीशन बैठ रही है। ये फिगर है, बाहर वाले की पाँच साइड्स हैं, अंदर वाले की छः, तो इसमें भी ये सेम बैठ रहा है। इसमें क्या है, बाहर वाले की छः है तो अंदर वाले की सात होनी चाहिए, अंदर वाले की पाँच है। इसमें देख लेते हैं, इसके बाहर वाले की तीन, अंदर वाले की चार है, तो ये क्या है, ओड वन आउट तो यही लग रहा है, क्योंकि बाकी तीन में तो एक सिमेट्री फॉलो कर रहे हैं, इसके अंदर ये चीज़ नहीं चल रही है। आगे वाले में क्या कह रहे हैं, ओड वन आउट बताना है आपको। कानपुर, विजयवाड़ा, गंगा और गुवाहाटी। कानपुर, विजयवाड़ा, गंगा और गुवाहाटी। अब इसके अंदर गंगा तो आपकी रिवर है, बाकी सारे सिटीज है, तो ओड वन आउट आपका क्या हो जाएगा, गंगा ही हो जाएगा। आगे देखते हैं वापिस इसके अंदर, ये सब तो इनके अंदर वायर्स होते हैं, तार होते हैं, इनमें से वापस पूछ रहा है ओड वन आउट। गिटार के अंदर वायर्स होते हैं, वायलिन में वायर्स होते हैं, सितार में वायर्स होते हैं, फ्लूट मुँह से बजाई जाती है, बाकी सबको हाथों से बजाई जाती है, फ्लूट मुँह से बजाई जाती है। ये सीरीज आपको बतानी है, सीरीज को कंप्लीट करना है। सीरीज कैसे कंप्लीट करेंगे, फोर और सेवन कितना हो गया, इलेवन प्लस वन, इन सबको ऐड कर दिया तो इनको भी ऐड कर दो, तेरह और सत्रह कितने हो गए, तीस और एक इकतीस, बी बिल्कुल सही है, थर्टी वन आ जाएगा। आगे वाले में इस सीरीज में क्या आ जाएगा आपका, सिक्सटी वन आ जाएगा। प्रोपोर्शन दे रखा है तो प्रोपोर्शन क्या आ जाएगा आपका, इसका, इसका आ जाएगा सिक्सटी वन आ जाएगा इसके अंदर। आगे वाले में फिगर क्या पूछ रहा है, हाँ क्वेश्चन मार्क यहाँ पे क्या आएगा ये पूछ रहा है, तो यहाँ पे कौन सा फिगर आएगा आपके, ये बताना है। देखो ये फिगर है, इसको ऐसे घुमा रहा है, फिगर को रोटेट कर रहा है और कुछ नहीं कर रहा। ये थोड़ा सा छोटा है, इसको बड़ा करके रोटेट कर रहा है, बड़ा भी नहीं, वो उससे कोई फर्क नहीं है, इसको रोटेट कर दिया। तो ये है, इसको भी आपको देखो यहाँ पे ये है तो इसको पूरा देखो इसने 90 डिग्री पे रोटेट नहीं किया, यहाँ पे था ये और इसको यहाँ पे ले आया। तो ऐसे ही इसको है, इसको भी टेढ़ा, मतलब 90 से और 45 के बीच में कौन से डिग्री घूम रहा है, कितना डिग्री घूम रहा है। ये तो 45 डिग्री पे घूम गया, ये 90 डिग्री पे घूम गया, ये उतना है कम में घूम रहा है, ये घूम रहा है, तो क्या आ जाएगा 90 से 45 डिग्री के अंदर रोटेट यही हो रहा है, 45 से 90 डिग्री के अंदर रोटेट ये वाला फिगर ही हो रहा है। आगे वाले में क्या कह रहा है, कंप्लीट द पैटर्न, पैटर्न को कंप्लीट करना है। तो इसके अंदर क्या कर रहा है कि अंदर आपका सर्किल था, बाहर क्या था, स्क्वायर था। तो आगे वाले फिगर में क्या हो गया, बाहर जो फिगर था वो तो अंदर चला गया और अंदर वाला बाहर आ गया। तो ऐसा ही इसमें करना है, अंदर आपका स्क्वायर है, इसको बाहर ले आओ। स्क्वायर बाहर कहाँ आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं आ रहा, यहाँ पे स्क्वायर बाहर आ रहा है और अंदर क्या, ये बाहर वाला फिगर था अंदर ले गए, देखो इसमें तो ये है नहीं, ऑप्शन फोर के अंदर बिल्कुल सही फिट हो रहा है, ठीक है। ये पूछ रहा है पार्ट कौन से फिगर का पार्ट है, कौन से फिगर का पार्ट है, तो ये देखो फिट एकदम, ये वाला इसके अंदर बिल्कुल फिट बैठ रहा है, बाकी ये टेढ़े मेढ़े हैं सारे, ये बिल्कुल स्ट्रेट ये रहा यहाँ पे फिट बैठ रहा है, ठीक है, फिट बिठा दिया इसको। आगे कह रहा है क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पे क्या आएगा, मिसिंग प्लेस बताना आपको, तो यहाँ पे क्या आएगा। अब इसमें क्या लॉजिक लग रहा है देखना पड़ेगा, आमने सामने वाला कुछ लॉजिक लग रहा है क्या, आमने सामने फोर प्लस थ्री सेवन आ रहा है, फाइव प्लस टू सेवन आ रहा है, मतलब आमने सामने वालों को ऐड करो तो बीच वाला नंबर आ रहा है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सिक्स प्लस वन सेवन, तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, सिक्स आना चाहिए। सिक्स आ रहा है क्या ऑप्शन में किसी में, ये आ रहा है, तो ये सिक्स आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। Arrange the following in a logical order from bottom to top. देखो सबसे पहले ये नी, टो, काउस, हील और एंकल, ये सारी चीजें दे रखी हैं। तो इनके अंदर देखो सबसे पहले अपना क्या आता है, टो, पैर का अंगूठा आता है सबसे पहले, तो बी आना चाहिए सबसे पहले। तो फिर क्या आ रहा है आपका, उसके बाद में हील एडी आती है तो डी आ जाना चाहिए। फिर क्या आता है, एंकल, एडी से ऊपर, हील से ऊपर क्या आ जाएगा, एंकल, ई। उसके बाद क्या है, काफ्स। काफ्स क्या होती है, ये पिंडलियां अपनी जो होती हैं उनको क्या बोलते हैं, काफ्स बोलते हैं। तो क्या आ जाना चाहिए, सी। और लास्ट में ऊपर क्या आएगा, ए। तो ये देखो सीक्वेंस किसी में आ रही है क्या, <clears throat> B D E C A, B ये आ रही है ऑप्शन बी के अंदर, B D E C A, ठीक है। ऐसे ही इसमें क्या कह रहे हैं, डिक्शनरी के अकॉर्डिंग इसको अरेंज करना है। अब इनमें देखो इन्होंने किया क्या कि पहले वाले चार वर्ड्स काट के दे दिए, इसमें भी ये काट दिए, इसमें भी इन्होंने काट दिए, जो बचे हुए हैं इनको अरेंज करना है। तो इधर क्या बचा है आपका, इधर बच गया एस, इधर बच गया एन, इधर बच गया आई, ई, और इधर भी क्या बच गया आपका नीचे वाले में ओ बच रहा है। तो सबसे पहले आपका डिक्शनरी में क्या आता है, ई आता है, तो ई आ गया, डी वाले में आ रहा है ई, ई के बाद क्या आएगा, आई, तो आई लिख दिया अपन ने। फिर क्या आ जाएगा, ओ, एन और एस में से क्या आएगा, एन आएगा, एन फोर्टीन होता है, ओ, ओ फिफ्टीन नंबर पे होता है, तो एन किस में आ रहा है, बी के अंदर। आई किस में आ रहा था, ये सी है यहाँ पे, D C B, D C B E और फिर ए, ई फिर A, D C B E A कौन से ऑप्शन में आ रहा है, D C B E A, D C B E A इसी ऑप्शन में आ रहा है, तो इसका बिल्कुल सही है।
D C B E A. आगे वाले को भी अरेंज करना है ऐसे ही। Rain, cooling, condensation, heating, evaporation. देखो इसको ऊपर ही ले लेते हैं। लॉजिकल ऑर्डर के अंदर अरेंज करना है, लॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना है इसको। तो arrange the following in logical order. सबसे पहले क्या होएगा आपके, ये बारिश करवानी है तो बारिश का प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहले आपका हीट होएगा, पानी क्या होएगा, हीट होएगा, हीट होके क्या हो जाएगा, इवापोरेट, हीट होके इवापोरेट ऊपर चला जाएगा। तो सबसे पहले आपका आना चाहिए डी। तो ऑप्शन डी आ रहा है किसी में, एक में ही आ रहा है डी, तो आगे वाले देखने की जरूरत ही नहीं है, फिर भी देख लेते हैं सीक्वेंस क्या है। हीट होके क्या होगा, इवापोरेट होएगा, इवापोरेट होके ऊपर जाके कूल होता है, कूल होके फिर कंडेंसेशन प्रोसेस के थ्रू आपकी बारिश हो जाती है। तो इसमें इस सीक्वेंस में अरेंज कर दो D E B C A. आगे वाले में क्या पूछ रहा है आपसे, water image, water image, water image का है, ये बीच में नीचे वाली, नीचे जो उल्टी इमेज आती है वो वाटर इमेज होती है। मिरर आपका जिधर लगा रखा हो वो उसके अपोजिट वाली मिरर इमेज होती है। वाटर इमेज हमेशा इसको नीचे की तरफ उल्टा करते हैं तो वाटर इमेज आती है। तो five three seven four, five को उल्टा करेंगे तो फाइव को उल्टा करेंगे ये तो आएगा नहीं, बाकी तीन में आ रहा है फाइव। फिर थ्री को उल्टा करेंगे तो ये ये तो कट ही गया, और थ्री उल्टा ऐसा नहीं होगा तो ये भी कट गया आपका, बचे ये दो। सेवन को उल्टा किया ऐसा आ रहा है, फोर को उल्टा करेंगे तो फोर को देखो उल्टा करेंगे तो ये वाला सही बैठ रहा है, ये वाला गलत है, तो ये क्या जाएगा, वाटर इमेज क्या जाएगी, थ्री वाली। ठीक है, सीरीज दे रखी है, मिसिंग टर्म पूछ रहा है क्या आएगा, मिसिंग टर्म पूछ रहा है क्या आएगा, तो देखनी पड़ेगी सीरीज में क्या सीक्वेंस बैठ रही है। यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस कितना है, बारह का डिफरेंस है। यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस कितना लग रहा है, बारह का लग रहा है। यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस भी बारह का लग रहा है, तो इन दोनों का डिफरेंस भी बारह का आ जाना चाहिए। सिक्सटी फोर में से बारह माइनस कर दो तो थ्री फिफ्टी टू आ जाएगा आपका। थ्री फिफ्टी टू ऑप्शन में आ रहा है, ये रहा ऑप्शन ए। ठीक है, वापिस ये वाली सीरीज आगे वाली ये सीरीज देख लो, थ्री और सेवन का डिफरेंस, कोई स्क्वायर वाली सीरीज तो है नहीं है, स्क्वायर वाली सीरीज दिख रही है क्या, नहीं है। फोर में से वन नहीं, नहीं स्क्वायर और वो वाली सीरीज तो बैठ नहीं रही है, यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर है, बाकी कोई परफेक्ट स्क्वायर है नहीं। तो डिफरेंस देखते हैं इनका, थ्री और फोर, थ्री और फोर का डिफरेंस कितना है, फोर। सेवन और सिक्सटीन का डिफरेंस कितना है, नाइन। सिक्सटीन और थर्टी फाइव का डिफरेंस कितना आ रहा है, सिक्सटीन और थर्टी फाइव का डिफरेंस आ रहा है नाइनटीन, कितना आ रहा है, नाइनटीन। और थर्टी फाइव और सेवेंटी फोर का डिफरेंस कितना आ रहा है, पैंतीस दूनी सत्तर, थर्टी नाइन।
कितना आ रहा है? थर्टी नाइन। ये इनके आगे डिफरेंस, डिफरेंस में क्या बैठ रहा है सिस्टम? ये तो टू का स्क्वायर आ गया, ये थ्री का स्क्वायर आ गया, ये यहाँ पे स्क्वायर नहीं बैठ रहे। अब देखो ऐसी सीरीज में अगर नहीं बैठे तो आप क्या करोगे, आगे और डिफरेंस निकाल लो, एक स्टेप आगे और डिफरेंस निकाल लो। तो चार और पांच का डिफरेंस कितना आ गया, चार और नौ का डिफरेंस आ गया पांच, नौ और उन्नीस का कितना आ गया दस, और उन्नीस और इसका कितना आ गया बीस। अब यहाँ पे ये सीक्वेंस बैठ रही है, क्या बैठ रही है, इनके डिफरेंस को आगे से आगे डबल हो रहा है, तो ट्वेंटी का डबल कितना होता है फोर्टी। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, इससे फोर्टी ज्यादा आना चाहिए वाला नंबर, तो थर्टी नाइन के अंदर फोर्टी अगर ऐड करते हैं तो कितना आ जाएगा सेवेंटी नाइन। सेवेंटी नाइन यहाँ पे आना चाहिए। अब ये क्या है, सेवेंटी फोर में अगर सेवेंटी नाइन ऐड करेंगे तो अपना नंबर आ जाएगा। नौ और चार कितने हो गए तेरह, चौदह और एक पंद्रह, वन फिफ्टी थ्री नंबर आना चाहिए। कितना आना चाहिए वन फिफ्टी थ्री। तो देखो इसमें आगे से आगे डिफरेंस करते गए तो अपने आप सीरीज बन गई आपकी। एक डिफरेंस नहीं आ रही है तो आगे आप डिफरेंस कर दो उसको। आगे वाले में क्या है, ए होता है वन, ई होता है फाइव, आई क्या होता है नाइन और एम क्या होता है थर्टीन। तो क्या सीक्वेंस कुछ बैठ रही है क्या, एक में चार जोड़ दिया पांच, पांच में चार जोड़ दिया नौ, नौ में चार जोड़ दिया तेरह, तेरह में चार जोड़ दिया सत्रह। क्यू आना चाहिए एक तो आपका, क्यू इसमें आ रहा है और इसमें आ रहा है। आगे वाला नंबर देख लेते हैं, डी क्या होता है चार और एच क्या होता है आठ, फिर एल क्या होता है बारह, ये सोलह, मतलब चार चार जोड़ रहे हैं। डी में चार जोड़ दिया एच, एच में चार जोड़ दिया तो पी में चार जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, सोलह में चार जोड़ दो बीस, बीस क्या होता है टी, तो ये वाला आ जाएगा ऑप्शन सी। क्या आ गया आपका ऑप्शन सी। ऐसे ही ये आगे वाला फिगर दे रखा है, कह रहा है फिगर को कंप्लीट करो, तो एक फिगर ये दे दिया, एक फिगर ये दे दिया, दोनों को क्या कंबाइन करके इधर लिख दिया इसने। यहाँ पे पूछ रहा है क्या आएगा, इसको और इसको दोनों को कंबाइन करके यहाँ पे लिख दिया इसने, तो इसको और इसको कंबाइन कर दो, तो ये नहीं, ये नहीं, हाँ ये वाला बैठ रहा है, ये तो बिल्कुल इजी था। इसमें पूछ रहा है अगर आपका बुक से रिलेटेड ऑथर है, बुक कौन लिखता है, ऑथर, तो डिश खाना कौन बनाता है, म्यूजिशियन नहीं बनाएगा, शेफ बनाएगा, बिल्कुल सही है, ये अनरिलेटेड है, तो क्या जाएगा शेफ। खाना कौन बनाएगा, शेफ बनाएगा, बुक कौन लिखेगा, ऑथर लिखेगा। आगे क्या पूछ रहा है, <clears throat> फ्लड, फ्लड क्या होता है, बार्ड, बार्ड का अपोजिट क्या होता है, सूखा, तो अपोजिट दे रखा है यहाँ पे। जीनियस क्या होता है, इंटेलिजेंट, तो इसका अपोजिट क्या आना चाहिए, बेवकूफ। तो थिंक का मतलब बेवकूफ नहीं होता है, इंटेलिजेंट भी नहीं, ब्रेन भी नहीं, फुलिश, फुलिश का मतलब क्या आ गया आपके, बेवकूफ। तो जीनियस का अपोजिट क्या आ गया, बेवकूफ आ जाएगा।
ये वाली सीरीज देख लो, इसमें क्या कह रहा है, ए एफ के, ए क्या होता है वन, एफ क्या होता है सिक्स, के क्या होता है आपका इलेवन, डी क्या होता है फोर, जी सेवन और एन फोर्टीन, ई फाइव, जे क्या हो गया टेन और ये फिफ्टीन। तो इनमें क्या बैठ रहा है, एक और पाँच छः और पाँच ग्यारह और पाँच कितने हो जाएंगे, ग्यारह और पाँच कितना हो जाएगा सोलह, सोलह क्या होता है अपना पी, चार और छः दस, चार और दो छः और आगे क्या आ गया जी, तो अपना सात आता है, चार और तीन सात, फिर आगे क्या आ रहा है एन आ रहा है, एन आ रहा है ना फोर्टीन, सात और सात चौदह हो गया। देखो तीन और फिर आगे कितना आ गया सात, पी पी, देखो इसमें पी और पी ये आ गया, क्यू सत्रह आ रहा है इसमें, आगे इन दोनों में से देखो क्यू क्या आ रहा है सत्रह, तो सत्रह कब आएगा अपने, सत्रह कब आएगा, तो इसमें वापस कितने जोड़ दो आप, चार जोड़ दिए तो सत्रह आ गए। अच्छा अच्छा, तो बीच वाला क्या है एडिशन, इन बाहर वाले दोनों का एडिशन आ गया बीच में, तो ऐसा ही सीक्वेंस को लास्ट वाले में बिठानी है। ई क्या होता है पाँच और जे क्या हो गया आपका दस, पाँच दूनी दस और ये क्या पंद्रह, तो लास्ट में क्या आ जाना चाहिए बीस आ जाना चाहिए, तो लास्ट वाला बीस। ये सीरीज बनती है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में भी ये सीरीज दे दी, इनको नंबरिंग में कन्वर्ट कर लोगे तो इजी रहेगा इनको सॉल्यूशन करना, सोल्व करना। कफ थ्रोट अस्थमा लंग्स में होता है, कफ कहाँ होता है, थ्रोट गले में होता है, अस्थमा कहाँ होगा आपका, लंग्स में होगा अस्थमा, ये इसका बिल्कुल सही है। ये लो, ये अब आपका पूरा का पूरा पेपर का सॉल्यूशन करवा दिया है। आप लोग ये सॉल्यूशन अपना मैच करना और देखना कि कैसा रहा आपका पेपर, और रिजल्ट के लिए आपकी ऑल द बेस्ट आप सभी को। ठीक है, चलो क्लास करते हैं यहीं पे समाप्त। ओके चलो बाय।